Hello everyone, welcome to study IQ. और Study IQ के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Bihar PCS 2021 के लिए जनरल स्टडीज़ के क्वेश्चंस, और ये हमारी होगी marathon class. और इस वीडियो को लेके आ रहा हूँ मैं, मेरा नाम है dr vipan goyal. सो बढ़ते हैं आगे सेशन में। सेशन में बढ़ने से पहले आपको मैं बता दूं, इसमें हम बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं जो आपके पीसीएस exam में आए हुए हैं, डिफरेंट डिफरेंट पीसीएस के exam में भी आए हुए हैं और बिहार के exam में भी आए हुए हैं। तो मैंने वो क्वेश्चन इसमें लिए हैं, क्लियर। और कुछ क्वेश्चन मैंने अपने पेड कोर्स से लिए हैं, जो मेरा टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स है उससे मैंने कुछ क्वेश्चन लिए हैं। अब आप इन कोर्सेज़ को परचेज, जो आप जितने भी वीडियोस, लेक्चर्स और मेरे कोर्सेज़ की जानकारी या जो भी कुछ आपको शेयर करना होता है वो मैं आपके टेलीग्राम चैनल के ऊपर शेयर करता हूँ। यहाँ पे dr vipan goyal के नाम से यहाँ पे मेरे साथ जो है वन लाख थर्टी थाउजेंड प्लस बच्चे जुड़े हुए हैं, तो आप भी आके यहाँ पे जुड़ सकते हैं। इंस्टाग्राम और फेसबुक के ऊपर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। और मेरे दो पेड कोर्सेज आते हैं, the one is the ten thousand M C Q course and second one is the G S course. Ten thousand M C Q course के अंदर हमने chapter wise topic wise M C Q discuss किए हैं यहाँ पे डिटेल में। यहाँ पे chapter wise topic wise M C Q तो है ही हैं, प्लस यहाँ पे आपके डिफरेंट डिफरेंट exam को फोकस करके state PCS, UPSC, SSC, railway and defence exams के भी मैंने क्वेश्चन तैयार किए हुए हैं, इसको आप देख सकते हैं। और इस कोर्स को परचेज करने का कल लास्ट डे है, यानी कि आठ जून। Vipan ten coupon code use करेंगे तो आपको डिस्काउंट मिलेगा। और जीएस कोर्स जो है पूरा का पूरा जो है हमारा थियरी कोर्स है, और इसके अंदर हमने जो चीज़ें डिस्कस करी हैं बिल्कुल टॉपिक, जो टॉपिक होता है वो चीज़ें हमने डिस्कस करी हैं, topic topic to topic wise, clear. इसमें ये कूपन कोड लगाना है, आठ जून को ये आप परचेज करते हैं, यानी कि कल लास्ट डेट है इन कोर्सेज को परचेज करने की। अब आप इन कोर्सेज को परचेज कहाँ से कर सकते हैं, जो है study I Q dot com, यानी कि हमारी वेबसाइट के ऊपर, या फिर आप डाउनलोड कर सकते हैं Study IQ ऐप। जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे आपको जो है स्क्रीन के ऊपर इस तरीके से होम पेज नजर आएगा और यहाँ पे दिखेगा best selling courses view all का बटन। इस व्यू ऑल के बटन को दबाना, जैसे आप दबाएंगे टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स आपको दिखेगा तीसरे नंबर के ऊपर और जीएस कोर्स आपको नजर आ जाएगा चौथे नंबर के ऊपर। सो जो भी आपको कोर्सेज अच्छे लगते हैं आप परचेज करें, प्रेपरेशन को आगे बढ़ाएं। और मैं आपको बता दूं आज के लेक्चर के अंदर जो है हमारे जो क्वेश्चन होंगे तीन ची, तीन चीज़ों से वो मैंने लिए हुए हैं। एक तो आपके प्रीवियस ईयर पेपर्स, जो आपके बिहार, बिहार का कोई भी exam होता है, चाहे पीसीएस का चाहे बिहार एसआई का है, मैंने उसमें से कुछ क्वेश्चंस उठाए हैं। और प्लस जो मेरा टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स है उससे मैंने कुछ क्वेश्चंस लिए हैं यहाँ पे, और प्लस डिफरेंट पीसीएस के जो है कुछ क्वेश्चंस मैंने यहाँ पे लिए हैं। तो आप इन क्वेश्चन क्वेश्चंस को अच्छे से अटैम्प्ट करना और एंड में आप बताएंगे कितना स्कोर आपका बनता है, क्लियर। तो बढ़ते हैं आज के लेक्चर के अंदर पहले क्वेश्चन की तरफ। तो देखिए जी, आज हमारा पहला क्वेश्चन क्या कहता है, Which Indian businessman favored healthy capitalism in helping Gandhi ji to work towards a common object? मतलब क्या कह रहा है कि सर्व निश, सर्वनिशिष्ट उद्देश्य के लिए जो है गांधी जी को जो है गांधी जी के सर्वनिष्ठ उद्देश्य के लिए कार्य करने के लिए उनकी सहायता के लिए लाभप्रद पूंजीवाद का समर्थन किस भारतीय जो है व्यवसायी ने किया, यानी कि किस भारतीय ने बताया गांधी जी को हेल्दी कैपिटलिज्म के बारे में कि हाँ कैपिटलिज्म होना चाहिए, मार्केट में कंपटीशन होना चाहिए अगर आप एक कॉमन ऑब्जेक्ट की तरफ चल रहे हैं। तो ये दिया था घनश्याम दास बिरला जी ने, जी डी बिरला जी ने। आंसर इसमें क्या बनेगा? ए ऑप्शन बनेगा। जी डी बिरला जी ने ये बताया था। और मैं आपको बता दूं कि गांधी जी जो है जी डी बिरला जी के घर पे जो है रहते थे दिल्ली के अंदर। और प्लस एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, एक फिक्की याद कीजिए, आप याद करो फिक्की, ठीक है, फिक्की वर्ड याद कीजिए, that is called federation of federation of Indian chambers of commerce and industry. दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, federation of Indian chambers of commerce and industry. ये एक एसोसिएशन है जो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन को रन करती है, एक एसोसिएशन है जो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन की है और ये 1927 में इस्टेब्लिश करी गई थी, 1927 में, और ये महात्मा गांधी जी द्वारा है, महात्मा गांधी जी की एडवाइस थी। लेकिन इस एसोसिएशन को स्टार्ट किसने किया था? जी डी बिरला ने और पुरुषोत्तम दास ठाकुर ने, पुरुषोत्तम दास ठाकुर ने स्टार्ट किया था। ये भी आपको याद रखना है। फिकी का भी पेपर में कई बार क्वेश्चन आ जाता है 1927 में on the advice of Mahatma Gandhi by the G D Birla and Purushottam Das Thakur. Answer इसमें क्या बनेगा? ए ऑप्शन बनेगा, Ghanshyam Das Birla, G D Birla. Next question, many transplanted seedlings do not grow because. देखिए कुछ भी अगर हम जब हम क्या करते हैं कि transplanted seedling, like for example आप नर्सरी से कोई आप प्लांट लेके आते हो, ठीक है, या कहीं से भी आप प्लांट लेके आते हो और दूसरी जगह के ऊपर उगाते हो, तो वो ग्रो नहीं कर पाते, they do not grow because, क्यों नहीं ग्रो कर पाते? क्योंकि उनके काफ़ी जो रूट्स रूट हेयर्स होते हैं ना वो लॉस हो जाते हैं ड्यूरिंग ट्रांसप्लांटेशन। जब हम एक जगह से दूसरी जगह पर लेके आएंगे तो ऑब्वियसली बात है उनके जो रूट्स हेयर्स होंगे, नीचे रूट्स होंगी, वो टूट जाएंगी और खराब भी हो सकती हैं। तो इसलिए इसका आंसर क्या बनेगा? सी ऑप्शन बनेगा। C option is the right answer. Most of the root hairs are lost during the transplantation. Answer इसमें क्या बनेगा? सी ऑप्शन बनेगा। Very important. Next question, who certifies the money bill? धन विधेयक बिल को कौन प्रमाणित करता है? देखिए first of all money bill होता क्या है? एक बिल अगर बिल अगर बिल के ऊपर स्पीकर के साइन हो जाएं तो उसको आप क्या कह देते हैं? मनी बिल कह देते हैं, धन विधेयक बिल कह देते हैं। और मनी बिल का आर्टिकल नंबर कितना है? 110 है। प्रेसिडेंट की परमिशन से इसको लेके आना पड़ता है और हमेशा ये बिल आता है लोकसभा में। सारी पावर लोकसभा की है, राज्यसभा की कोई भी पावर इसमें नहीं देखने को मिलती। और वन मोर थिंग is कि इसमें लिखा क्या होता है कि कोई भी आप टैक्स घटा रहे हैं बढ़ा रहे हैं वो लिखा होगा। इसमें सैलरीज के बारे में लिखा होगा कि हाँ हम कौन कौन सी सैलरीज किसको पे कर रहे हैं। लोन्स के बारे में लिखा होगा कि हाँ हम लोन्स चुका रहे हैं, इंटरेस्ट लोन पेमेंट दे रहे हैं, और जो हमारा कस्टडी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर खर्चा आ रहा है उसके ऊपर हम पैसा करते हैं। अप्रोप्रिएशन बिल बनता है आपका बजट के बाद जो है पेश होने के बाद, तो उसका सारी की सारी जो चीज़ें होती हैं वो आपकी मनी बिल के अंदर लिखी होती हैं। तो सर्टिफिकेशन कौन देता है मनी बिल की? Always speaker. Answer is C option. एक चीज़ ध्यान रखना कि इसको लेके आने के लिए परमिशन हमेशा पहले प्रेसिडेंट की लेनी पड़ती है। यहाँ पे सर्टिफिकेशन की आती है तो आंसर इसमें क्या बनेगा? स्पीकर, लोकसभा अध्यक्ष।
Next question, after the independence in which year that, uh, that the Indian state reorganized on the linguistic basis? मतलब भारत देश की आज़ादी के बाद जो है कौन से, uh, कौन से ईयर में जो है लैंग्वेज बेसिस के ऊपर हमने, uh, जो है, uh, पूरी स्टेट्स को ऑर्गेनाइज किया। एक्चुअली एक अमेंडमेंट आई थी seventh amendment act, seventh amendment act 1956, जिसके अकॉर्डिंग जो है 14 स्टेट्स और 6 यूनियन टेरिटरीज को जो है आपने बनाया था। तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, सी ऑप्शन बनेगा 1956। बट मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये जो, अ, सेवन्थ अमेंडमेंट एक्ट हुआ था, इस एक्ट को आप और क्या कह देते हैं, अ, आप इसको कहते हैं state reorganisation act. State reorganisation act, very important है ये क्वेश्चन, स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट 1956, ठीक है। अब क्या था कि जब देश आज़ाद हुआ था तो एक एस के धार कमीशन बैठा था पहले, एस के धार कमीशन 1948 में। उसके बाद इसकी रिकमेंडेशन ये थी कि हाँ एडमिनिस्ट्रेशन के अकॉर्डिंग जो है जैसे बटा हुआ देश है बांट दो, ये हमने मना कर दिया जेवीपी कमेटी ने, जवाहरलाल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल, पत्ताभी सीतारमैया ने मना कर दिया। फिर 1953 में एक पर्सन से आंध्र प्रदेश से, आंध्र प्रदेश से पर्सन थे जिनका नाम था पोटी श्री मल्लू, ठीक है। तो श्री मल्लू जो है उनका नाम था और उन्होंने जो है फास्ट किया। उस टाइम पे स्टेट थी मद्रास, तो मद्रास से मद्रास स्टेट थी, लेकिन आंध्रा आंध्रा जो थे वो तेलुगु स्पीकिंग थे और ये श्री मल्लू जो थे वो तेलुगु तेलुगु स्पीकिंग थे। उन्होंने कहा कि हमें एक स्टेट अलग बनाओ, मद्रास से अलग, जाने की आंध्रा की डिमांड करी थी। तो इनका जो है 53-56 डेज के बाद जो है इनका देहांत हो गया भूख हड़ताल के बाद। उसके बाद जो है ये स्टेट डिवाइड हुई थी मद्रास, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु में, क्योंकि एक कमीशन बैठा था जिसे आप कहते हैं फजल अली कमीशन। तो फजल अली कमीशन की रिकमेंडेशन से जो है आपका सारा का सारा पूरा कंट्री जो है डिवाइड है लैंग्वेज बेसिस के ऊपर, ठीक है। और फजल अली कमीशन के अंदर तीन लोग थे, फजल अली थे, के एम, के एम पानिकर थे और एच एन कुंजरू थे। ये भी आपको याद रखना है, फजल अली कमीशन था। आंसर इसमें क्या बनेगा, सी ऑप्शन बनेगा 1956। Next question, which of the following leaf modification occur in the desert area to inhibit water loss. मतलब, अ, जो है आपके, अ, पत्ती के संशोधन ऐसे कौन से किए गए हैं कि रेगिस्तान में भी वो अपना पानी लॉस ना कर पाएँ, यानी कि पानी लॉस से बच जाएं, तो किस तरीके की मॉडिफिकेशन देखने को मिलती हैं। पहला है hard and the waxy leaves, बिल्कुल सही है जी, वहाँ पे बन जाती है, वैक्स कवर कर लेते हैं और पानी लॉस देखने को आपको कम मिलता है। टाइनी लीव्स और नो लीव्स, बिल्कुल, ज़्यादा वो आपके जो है थॉर्न्स वगैरह देखने को मिलते हैं, जहाँ लीव्स खत्म कर लेते हैं वो थॉर्न, इंस्टेड ऑफ लीव्स, ये भी बिल्कुल सही है। यानी कि आपका पहला, दूसरा, तीसरा स्टेटमेंट क्या बनेगा, राइट आंसर बनेगा। यानी कि कठोर और मोमी पत्तियां बन जाती हैं और छोटे पत्ते या कोई पत्तियां भी नहीं होती, जब पत्तियों की बजाय जो है कांटे नजर आने लग जाते हैं। तो डी ऑप्शन क्या बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा, D option is the right answer.
Next question, with a view to have animal protection, uh, world over several countries have been brought under the cover of the CITES with, with effect from the 26th of August 2019. What does E stands for this acronym? CITES word का मतलब क्या होता है? This is called CITES. CITES का मतलब होता है the convention on convention, मैं लिख देता, convention on international trade in endangered species. दोबारा बोल रहा हूँ, Convention on International Trade of Endangered Species. Clear? Endangered species किसकी? फोना एंड फ्लोरा की। फोना एंड फ्लोरा मतलब प्लांट्स और एनिमल्स की, फोना एंड फ्लोरा। तो इसका मतलब ई से यहाँ पे वर्ड क्या है जी आपका? इंडेंजर्ड है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? लुप्त प्राय। ए ऑप्शन क्या बनेगा? करेक्ट आंसर बनेगा। A option is the right answer. और ये रेजोल्यूशन जो अडॉप्ट किया था हमने 1963 में अडॉप्ट किया था और ओपन था 1973 के अंदर सिग्नेचर करने के लिए, और पूरा का पूरा जो लागू किया गया था वो 1 जुलाई 1975 को ये लागू किया गया था। पूरा का पूरा साइट्स का कन्वेंशन हमने 1 जुलाई 1975 को लागू किया था। इसमें ई वर्ड का मतलब क्या है? इंडेंजर्ड है। Answer is A option is the right answer. Next question, the working committee of National Congress sanction the resolution named Quit India Act, यानी कि भारत छोड़ो नाम का प्रस्ताव की मंजूरी जो है यहाँ पे कब दी गई थी? भारत छोड़ो आंदोलन हुआ था 8 अगस्त 1942 को। क्लियर, 8 अगस्त 1942 को। और 8 अगस्त हम क्विट इंडिया डे भी कह देते हैं। और जो ये कमेटी बैठी थी वो बैठी थी वर्धा के अंदर। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? ए ऑप्शन बनेगा। और प्लस यहाँ पे गांधी जी ने डू और डाई का नारा दिया था, करो या मरो का नारा दिया था। और ये जो है वायलेंट मूवमेंट थी, जो है हिंसाजनक मूवमेंट थी। और एक चीज़ आपको मैं बताना चाहूँगा, जो क्विट इंडिया मूवमेंट है ये एक जो है लीडरलेस मूवमेंट है। लीडरलेस यानी कि इनके कोई लीडर नहीं बताते, ठीक है। एक चीज़ और आपको बता दूं कि अगर वहाँ पे लीडरलेस ऑप्शन में नहीं आया तो आप उसको महात्मा गांधी के नाम से टिक कर सकते हैं, ये ध्यान रखिए, ठीक है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा जी? A option, Wardha is a correct one. Next question, body temperature is regulated by, यानी कि शरीर का जो तापमान है वो किसके द्वारा नियंत्रित होता है? शरीर का तापमान नियंत्रित होता है हमारे बॉडी में से जहां से सबसे ज़्यादा हार्मोन्स निकलते हैं, that is hypothalamus. Answer is B option. और इसको आप क्या कह देते हैं? थर्मोस्टेट भी इसको कह देते हैं। क्या कहते हैं हम? थर्मोस्टेट। क्लियर, थर्मोस्टेट भी इसको कह देते हैं। किसको? हाइपोथैलेमस को, थर्मोस्टेट। और हाइपोथैलेमस से जितने भी हार्मोन्स हैं यहाँ से निकलते हैं पिट्यूटरी ग्लैंड से। और प्लस हाइपोथैलेमस जो है हंगर सेंटर, भूख सेंटर का, और थ्रस्ट सेंटर भी देखने को आपको मिलता है, भूख और प्यास का। मेडुला की अगर मैं बात करूं, जितनी भी इनवॉलेंट्री एक्टिविटीज़ होती हैं, चाहे आप खांस रहे हो, छींक रहे हो, ठीक है, और रेस्पिरेशन ले रहे हो, दिल की धड़कन आपकी चल रही है, वो मेडुला से कंट्रोल हो रहा है। सेरिबेलम जो जिसे आप लिटिल ब्रेन के नाम से आप जानते हैं, छोटा दिमाग, और अल्कोहल जो होती है सबसे ज़्यादा यहाँ पे इफेक्ट करती है आपके बॉडी के पार्ट के ऊपर। और प्लस हमारे जो हम सीधा खड़ा रह रहे हैं, टेढ़ा खड़ा रह रहे हैं, तो वो हमें पोस्चर मेंटेन करने में सेरिबेलम हेल्प करता है। थैलेमस जो होता है ये हीट और कोल्ड का सेंटर देखने को आपको मिलता है। तो बॉडी टेम्परेचर कहाँ से कंट्रोल हो रहा है? हाइपोथैलेमस से। बी ऑप्शन क्या बनेगा? राइट आंसर बनेगा B option.
Next question, which of the following grants, grant और grant direct credit assistance to the rural household, यानी कि गांव के, uh, जितने भी गांव के लोग होते हैं उनके अंदर और उनके बैंक्स अकाउंट के अंदर जो होती है प्रत्यक्ष ऋण सहायता जो है वो कौन प्रदान करता है। प्रत्यक्ष ऋण सहायता मतलब उसके अकाउंट में सीधा का सीधा पैसे जा रहे हैं, वो कौन प्रोवाइड कर सकता है इनमें से। आरआरबी, बिल्कुल जी आरआरबी जो है 1975 में इसको जो है स्टार्ट किया गया था नरसिम्हम कमेटी की रिकमेंडेशन से, और ये तो बिल्कुल आएगा जी आएगा, ठीक है। आरआरबी का कॉन्सेप्ट बिल्कुल हमारे देश में देखने को आपको मिलता है, ठीक है। और इसमें जो है शेयर होता है तीन चीज, तीन लोगों का, सेंटर का, स्टेट का और स्पॉन्सर्ड बैंक का। और स्पॉन्सर्ड बैंक आपका नेशनलाइज्ड बैंक होता है। सेंटर का जो होता है 50% शेयर होता है, स्टेट का आपका 15% है और नेशनलाइज्ड बैंक का 35% देखने को आपको मिलता है शेयर आरआरबी के अंदर। तो मतलब ये तो सीधे बैंक्स के जो है लोग देते हैं पैसे, बिल्कुल सही है। दूसरा ऑप्शन है national bank for agriculture and rural development, यानी कि नाबार्ड। नाबार्ड जो है गाँव के, अ, अ, जो लोगों के पैसे नहीं देता, उनके अकाउंट में पैसे नहीं देता, ये अपने इंस्टीट्यूशंस को देता है, जैसे for example RRB, land development banks, इनको देगा। और ये जो लोग हैं, ये पहला और तीसरा ऑप्शन जो है, ये लोग क्या करेंगे, लोगों के अकाउंट के अंदर डालेंगे, लेकिन नाबार्ड सीधे पैसे नहीं देता। तो इसीलिए इसका आंसर क्या बनेगा आपका, सी ऑप्शन बनेगा। सी ऑप्शन क्या बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, गलत नहीं करना, answer is C. Next question, the chemical that is use to ripen mangoes, यानी कि, अ, जो मैंगो है, आम को पकाने में इसमें इस्तेमाल का रसायन कौन सा आता है, कौन सा केमिकल देखने को आपको मिलता है, ठीक है। एक चीज़ आपको बता दूं कि केमिकल जो होता है वो होता है आपका calcium carbide. Answer is B option, answer is B option. और प्लस अगर आपसे पूछा जाए गैस कौन सी है तो इथाइलिन गैस है, वहाँ पे जो है एसिटिलीन भी आ जाता है, तो देख लेना जो पेपर में ऑप्शन होगा देख लेना, सही हो जाएगा आपका, ठीक है। Answer is B option, clear. और ये है जी calcium carbonate C A C O three इसको कहते हैं, C A C O three and, uh, calcium sulphide is C A S, clear. Just मैं जस्ट बता रहा हूँ बस, बाकी यहाँ पे सिर्फ इतना याद रखो कि राइपन मैंगो के लिए calcium carbide is the very important, uh, जो केमिकल है। Next question, Asiatic Society of Bengal was establish in Calcutta by, यानी कि एशियाटिक सोसाइटी जो है वो किसके, किसके द्वारा स्थापना करी गई थी, तो वो स्थापना करी गई थी किसके द्वारा, सर विलियम जॉन्स द्वारा। आंसर इज बी ऑप्शन। और ये इस्टेब्लिश कब करी गई थी, 1784 के अंदर, सत-, 1784 ईस्वी के अंदर। Clear, answer is, uh, B option. यहाँ पे वॉरेन हास्टिंग का नाम है। वॉरेन हास्टिंग जो है ये इन्होंने इनके टाइम पे रेगुलेटिंग एक्ट आया था और ये पहले, uh, जो है गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल बने थे, गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल, ये ध्यान रखना है आपको। और उसके बाद राजा राम मोहन राय, ये ब्रह्मो समाज से स-, के साथ संबंधित हैं। राजा वर्ड जो है इनको दिया था अकबर द्वितीय ने, अकबर द्वितीय ने दिया था, मुगल एम्परर थे। राजा राम मोहन राय को मॉडर्न मैन ऑफ इंडिया भी कहते हैं। मॉडर्न मैन ऑफ इंडिया किस, किसने बोला था, जवाहरलाल नेहरू जी ने। किस बुक में बोला था, डिस्कवरी ऑफ इंडिया में, यानी कि भारत की खोज में बोला था। और राजा राम मोहन राय जो हैं इन्होंने इंग्लिश लैंग्वेज को प्रमोट करने के लिए बात करी थी। राजा राम मोहन राय की मदद से ही जो है आपका, अ, जो, अ, that is, a, जो आपकी इंग्लिश एजुकेशन प्रमोट हुई और जो है सती प्रथा खत्म करी गई, सती प्रथा, क्लियर। और इंग्लिश लैंग्वेज को प्रमोट करने में जो है हाथ जो है बेंटिक का भी था, लॉर्ड बेंटिक का, ठीक है, ये भी विलियम बेंटिक का, लेकिन किसकी रिकमेंडेशन से आया था? मैकॉले की रिकमेंडेशन से आया था, इसीलिए मैकॉले को हम father of English education in India कहते हैं। और सती प्रथा जब खत्म करी गई थी अठारह सौ उनतीस ईस्वी में, इसमें भी बेंटिक का बहुत बड़ा हाथ है, ये चीज़ ध्यान रखना। सो मैकॉले के बारे में मैंने बता ही दिया है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा? William Jones. Next question, with reference to the food chain in the ecosystem, which of the following kinds of organism are known as decomposer organism or organism? Decomposer word का मतलब पता क्या होता है कि जो डेड मटेरियल के ऊपर जिंदा रहता है और उसको डीकम्पोज करते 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 क्या करता रहता है कि हमारे लिए एक ऐसी चीज़ बना दे जो हमारी सॉइल के लिए जो है बेनिफिशियल होता है। ऑर्गेनिक मटेरियल्स को ब्रेक करके बहुत सारी चीज़ें जो है तैयार कर देते हैं ताकि जो है हमारी सॉइल की जो है फर्टिलिटी बढ़ती रहती है, फर्टिलिटी बढ़ती रहती है, ठीक है। तो इसमें कौन सी चीज़ है जो सॉइल के ऊपर ऐसे काम करते हैं फर्टिलिटी बढ़ाने के लिए? तो इसमें दो चीज़ें हैं, फंगस और बैक्टीरिया, यानी कि फंगी और जीवाणु इसमें ऐसे हैं। Virus is not the part, virus नहीं आएगा तो इसमें answer is second and third option. Virus जो है, virus is the connective link between the living and non living, और इसको आइवेनोवस्की ने बताया था, आइवेनोवस्की ने। और इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी जो है वो कहाँ पे है? पुणे महाराष्ट्र के अंदर है। और फंगस की स्टडी को हम क्या कहते हैं? माइकोलॉजी, माइकोलॉजी कहते हैं। एल्गी की स्टडी भी पूछा जाता है, फाइकोलॉजी। एल्गी की study is called phycology. Answer इसमें क्या बनेगा? बी ऑप्शन बनेगा, two and three. Next question, the main protein found in the milk is, main protein found in the milk is, जो मिल्क के अंदर जो प्रोटीन है वो कौन सा देखने को आपको मिलता है? सो, मिल्क के अंदर प्रोटीन देखने को मिलता है आपको casein. Answer is D option. Actually क्या होता है कि बच्चों के अंदर जो है आपका एक इंजाइम होता है रेनिन, रेनिन एंजाइम बड़ा एक्टिव होता है। जैसे आप देखेंगे कि uh, वो बच्चे दूध पीते हैं, दूध पीते ही वो जब उल्टी कर दें या वॉमिट कर दें, ठीक है, तो वो एक दही की फॉर्म में करते हैं। एक्चुअली क्यों? क्योंकि वो रेनिन एंजाइम उनमें काफ़ी एक्टिव होता है और दूध में प्रोटीन को जो है वो दही में कन्वर्ट कर देते हैं। ग्लोबिन की अगर मैं बात करता हूं तो ये ग्लोबिन जो होता है ये हीमोग्लोबिन का पार्ट है, किसमें? ब्लड का पार्ट आता है, आरबीसी का पार्ट देखने को आपको मिलता है। ग्लोबुलिन की अगर मैं बात करता हूं तो ग्लोबुलिन जो है ये हमारे इम्यून सिस्टम को डेवलप करने के लिए बड़ा रोल प्ले करता है, इन्फेक्शन से फाइट करता है, ब्लड क्लॉटिंग में भी आपको हेल्प करता है और ये लीवर में बनता है, वेरी इंपॉर्टेंट, लीवर में बनता है। Albumin, albumin is again important. Albumin जो है अगेन एक प्रोटीन है जो लीवर में बनता है, लीवर में, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखिए। और ब्लड प्लाज्मा में होता है, ये भी आपको पता होना चाहिए, ब्लड प्लाज्मा में देखने को आपको मिलता है, ब्लड प्लाज्मा में। आंसर इसमें क्या बनेगा? D option, casein is the right answer.
Next question, biofortification is a. Biofortification जो है ये क्या होता है? ये एक मेथड है कि जिससे हम किसी भी क्रॉप की जो है न्यूट्रिशन वैल्यू जो है बढ़ा सकें। This is called biofortification, that is a method of breeding crops to increase their nutritional value, यानी कि उनके पोषण मूल्य को बढ़ाने के लिए फसलों की प्रजनन की विधि को आप क्या कहते हैं, बायोफोर्टिफिकेशन आप कहते हैं। आंसर इसमें क्या बनेगा? A option is the correct one, very important. Next question, black soil is also known by the which name. Black soil को और क्या कहते हैं? ब्लैक सॉइल जो होती है वो कॉटन की खेती के लिए आपको चाहिए होती है, कपास की खेती के लिए। कपास वहाँ पे उगती है जहाँ पे नमी हो, जो है मॉइस्चर कंटेंट देखने को आपको मिलता है। और ब्लैक सॉइल जो होती है वॉल्केनिक जो है रॉक होती है, यानी कि वॉल्केनो वगैरह से देखने को आपको मिलती हैं। और इनमें देखेंगे आप क्रैक्स वगैरह पड़ जाते हैं क्योंकि वाटर रिटेंटिव रिटेंशन करके जो है यहाँ पे क्रैक देखने को आपको मिल जाएंगे। और इस सॉइल को आप रेगूर सॉइल के नाम से भी जानते हैं। और इसमें नाइट्रोजन और ह्यूमस का कंटेंट देखने को आपको नहीं मिलता। और ये इसमें lime, lime aluminium, lime aluminium, calcium, potash, ये ऐसे सारी चीज़ें रिच देखने को आपको मिलती हैं। और यहाँ पे लिखा हुआ है एलुवियल सॉइल, जिसे आप जलोढ़ मिट्टी भी कहते हैं, जलोढ़ मिट्टी, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए सबसे फर्टाइल सॉइल कौन सी है, सबसे फर्टाइल सॉइल कौन सी है, वो आपकी एलुवियल सॉइल है। और एलुवियल सॉइल जो आती है ये फुट हिल्स ऑफ हिमालयाज में, जो हिमालयाज की फुट हिल्स है ना, वहाँ पे देखने को आपको मिलते हैं। रिवर्स द्वारा नदियाँ वगैरह लेके आती हैं। तभी जो है आपका, अगर आप इंडिया का मैप देखेंगे, इंडिया का मैप देखेंगे, ठीक है, तो पूरा का पूरा पंजाब, यूपी, हरियाणा, यहाँ पे ही सब कुछ क्यों है? क्योंकि यहाँ पे पूरे के पूरे साल नदियाँ बहती हैं और प्रॉपर तरीके से एग्रीकल्चर देखने को मिलता है, एलुवियल सॉइल देखने को आपको वहाँ पे मिलती है। क्लियर। और यहाँ पे लिखा हुआ है बांगड़ और खादर। सो खादर जो होती है वो न्यू एलुवियम सॉइल को कहते हैं और बांगड़ जो होती है ओल्ड एलुवियल सॉइल को आप कहते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा? D option, regur soil. Next question, the most important fishing grounds of the world are found in the regions where. देखिए फिशिंग ग्राउंड्स वहाँ पे होते हैं जहाँ पे आपके दो वाटर करंट जो हैं मीट करते हैं। वो दो वाटर करंट कौन से हैं? Hot and cold. Hot and cold water current जो जहाँ पे मिलेंगे तो वहाँ पे आपको क्या देखने को मिलेगा? फिशिंग ग्राउंड्स देखने को मिलेंगे। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? सी ऑप्शन बनेगा। गर्म और ठंडे महासागर धाराएं जो है जब मिलती हैं, और जब भी ठंडा और गर्म पानी मिलता है तो आपकी फॉग पैदा होती है, ये भी आपको याद रखना है। और प्लस यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखिए कि फिशिंग ग्राउंड फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करूं कि जो आपके Newfoundland, great bank of Newfoundland है, ठीक है, जहां पे आपका नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट और कोल्ड लैब्राडोर करंट वगैरह मिलते हैं, तो वहां पे भी जो है ये फिशिंग ग्राउंड्स देखने को मिलते हैं और प्लस फॉग का कंडीशन देखने को आपको मिलती है। आंसर इसमें क्या बनेगा? C option is the correct one, where warm and cold ocean current meet.
Next question, in eukaryotic cells synthesis of RNA takes place in, यानी कि आरएनए जो है का संश्लेषण कहाँ पे होता है, बनता कहाँ पे है। आरएनए जब बनता है, आरएनए देखिए एक प्रोसेस होता है, डीएनए से बनता है आरएनए, आरएनए से बनता है प्रोटीन, ये भी आपको याद रखना है। और इसमें प्रोसेस जो होता है डीएनए से आरएनए बनने का, उसको आप क्या कहते हैं, ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं, ट्रांसक्रिप्शन। और आरएनए से प्रोटीन बनने के प्रोसेस को आप क्या कहते हैं, ट्रांसलेशन कहते हैं। क्लियर, ये याद रखना है आपको, ट्रांसक्रिप्शन और ट्रांसलेशन। यहाँ पे आरएनए बनना, आरएनए बनना मतलब डीएनए से आरएनए बनना, तो मतलब जहाँ पे डीएनए प्रेजेंट होगा उसी सी जगह पे आरएनए बनेगा। तो इनमें डीएनए होता है माइटोकॉन्ड्रिया में डीएनए देखने को आपको मिलता है, और न्यूक्लियस के अंदर डीएनए देखने को मिलता है, लेकिन सिंथेसिस जो होती है आरएनए की वो देखने को मिलती है न्यूक्लियस में। आंसर इज डी ऑप्शन क्या बनेगा, राइट आंसर बनेगा। और न्यूक्लियस में, न्यूक्लियस को आप क्या कहते हैं, control room of the cell भी इसको कहा जाता है। डीएनए भी देखने को आपको मिलता है यहाँ पे। Answer is D option. Ribosome जो है इनको आप protein factory of the cell भी आप कहते हैं, protein factory of the cell. Centrioles वहाँ वो होता है कि जो एनिमल सेल में सेल डिवीजन के आपको काम आता है, यानी कि जो विखंडन के काम आता है, कोशिका विखंडन के। आ, जो माइटोकॉन्ड्रिया डीएनए होता है, power house of the cell भी इसको कहते हैं। और प्लस जो कोई एक सेल जो सांस लेता है, respiratory site of the cell, वो कौन सी है, माइटोकॉन्ड्रिया देखने को आपको मिलती है। आंसर इसमें क्या बनेगा, D option, nucleus is the correct one. Next question, what is the name of the book written by Panini. Panini द्वारा जो है इनमें से कौन सी बुक लिखी गई है, वो लिखी गई है अष्टाध्याय। आंसर इसमें क्या बनेगा, डी ऑप्शन। और अष्टाध्याय जो है ये आपकी एक संस्कृत ग्रामर है, पहली Sanskrit grammar. And one more question is कि अष्टाध्याय के ऊपर एक कमेंट्री लिखी गई है, वो लिखी है पतंजलि ने। पतंजलि ने एक कमेंट्री लिखी है, उसका नाम क्या है, महाभाष्य। महाभाष्य, ठीक है, जो आपकी ये वाली है महाभाष्य। तो ये चीज़ ध्यान रखिए। तो आंसर इसमें क्या बनेगा, डी ऑप्शन। लेकिन यहाँ पे लिखा हुआ है मिताश्रा, ठीक है, मिताश्रा जो है इनहेरिटेंस बाय बर्थ, यानी कि जो आपकी जनरेशन टू जनरेशन जो चीज़ें आती हैं वो यहाँ पे लिखी गई है, और विजनेश्वर ने इसको लिखी है, विजनेश्वरा, विजनेश्वरा ने लिखी है। माध्यमिक कारिका, यानी कि आपका जो है महायान फिलॉसफी के ऊपर बेस्ड है ये, और ये कॉन्सेप्ट दिया था नागार्जुना ने, नागार्जुना ने कॉन्सेप्ट दिया था। Answer is D option, Ashtadhyayi. Next question, which of the following constitute the capital account, यानी कि इनमें से पूंजी खाता जो है वो कौन सा है। देखिए देखिए जो कैपिटल अकाउंट होता है, कैपिटल अकाउंट हमेशा आपका जिसमें लॉन्ग टर्म फंड्स आते हैं वो होता है। एक होता है गवर्नमेंट का करंट अकाउंट, ठीक है, करंट अकाउंट, और करंट अकाउंट गवर्नमेंट का वो होता है जहां पे आप इंपोर्ट और एक्सपोर्ट करते हो, जितने भी सारी चीज़ें आती हैं। अब यहाँ पे लॉन्ग टर्म में जो आएगा पैसा, जैसे फॉरेन लोन हो गया, ठीक है, जैसे आईएमएफ वर्ल्ड बैंक से आया, ये आपका लॉन्ग टर्म के लिए आता है। फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जो आपका लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट होती है और हमारे देश में एसेट क्रिएशन करके जाते हैं और जो हमारे देश के लिए बेनिफिट होती है। पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट एफपीआई, F P I और एफ आई आई जिसे आप कहते हैं, foreign institutional investor, foreign portfolio investment, जो आपके शेयर्स और बॉन्ड्स में परचेज करते हैं, ये भी आपके कैपिटल अकाउंट का हिस्सा होते हैं, लेकिन ये शॉर्ट टर्म के लिए करते हैं, ये ध्यान रखना। और पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट को आप और क्या कह देते हैं, हॉट मनी के नाम से भी आप जानते हैं, हॉट मनी के नाम से भी, ये ध्यान रखना है आप लोगों को, ठीक है। तो इसमें जो इसमें जो आंसर बनेगा वो आपका वन टू एंड फोर बनेगा। लेकिन प्राइवेट रेमिटेंसेज जो है वो किसका पार्ट आता है, करंट अकाउंट का आता है। लेकिन इसमें कैपिटल अकाउंट पूछा था, हाँ one two four is the right answer. इसमें बी ऑप्शन क्या बनेगा, राइट आंसर बनेगा, one two four is the correct one. Next question, thermal electricity is generated by which one of the this, यानी कि थर्मल इलेक्ट्रिसिटी जो है सबसे ज़्यादा किस कैसे पैदा करी जाती है। हमारे देश में सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी जो है, एनर्जी जो अगर मैं बात करूं तो सबसे ज़्यादा जो है एनर्जी थर्मल एनर्जी देखने को आपको मिलती है, और इसमें थर्मल इलेक्ट्रिसिटी पैदा करी जाती है कोल, नेचुरल गैस और पेट्रोलियम से। आंसर इसमें क्या बनेगा, सी ऑप्शन बनेगा, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। और एक चीज़ और आपको मैं बताना चाहूँगा कि सबसे ज़्यादा अगर पूछा जाए कि किससे पैदा होती है तो वो कोल से पैदा करी जाती है, लेकिन तीनों ही इसमें आएंगे, क्लियर। और कोल जो है आपका इसमें चार varieties A B L P के नाम से आपको याद करना है, एंथ्रासाइट, बिटुमिनस, लिग्नाइट और पीट। एंथ्रासाइट में अच्छे गुण होते हैं, पीट में सबसे बेकार गुण होते हैं, clear. Answer is C option. Next question, among the following state which one has the most suitable climatic condition for the cultivation of large variety of orchids with minimum cost of production and uh, can, and can develop an export oriented industry in this field। मतलब क्या है, ऑर्चिड यानी कि ऑर्किड पैदा, ऑर्किड ज़्यादा करने के लिए इनमें से कौन सा ऐसा स्टेट है और जहां पे आप एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं, और ये स्टेट है जिस सबसे ज़्यादा जो ऑर्किड और ऑर्चिड पैदा करता है, that is Arunachal Pradesh. Answer is B option is the right answer. Arunachal Pradesh में आपको याद रखना है कि यहाँ पे एक नामडाफ नेशनल पार्क है, नामडाफ नेशनल पार्क है, मौलिंग नेशनल पार्क है, ठीक है। आंध्र प्रदेश में आप एक और याद करो कि यहाँ पे वाइल्ड लाइफ सेंचुरी याद कर लो, इट्स कॉल्ड पखुई और पके और पखुई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये आपको याद रखना है। आंसर इसमें क्या बनेगा, बी ऑप्शन बनेगा। Next question, who among the following establish the department of archaeological survey. Archaeological survey का जो डिपार्टमेंट है वो किसने स्टार्ट किया था? और अगर मैं बात करूं आर्कियोलॉजिकल सर्वे का तो ये स्टार्ट किया था लॉर्ड कर्जन ने। आंसर इसमें क्या बनेगा, ए ऑप्शन बनेगा। लेकिन अगर आपसे पूछा कि archaeological survey of India, archaeological survey of India, archaeological survey of India जो है ये किसने स्टार्ट किया था? ये 1861 में स्टा, स्टार्ट किया गया था बाय अलेक्जेंडर कनिंघम, जो इसके पहले डायरेक्टर जनरल भी बने थे अलेक्जेंडर कनिंघम द्वारा, जो कनिंघम, और जो अब हमारी कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर आता है, सर्वे मिनिस्ट्री के अंदर आता है एंड मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के अंदर आता है, ठीक है, मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के अंडर आता है पुरातत्व का डिपार्टमेंट, ठीक है, ये ध्यान रखिए। और ये जो है विभाग जो है पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग, ये लॉर्ड कर्जन की बदौलत जो है इस्टेब्लिश किया गया था, और लॉर्ड कर्जन वही हैं जिन्होंने बंगाल पार्टीशन करवाया था। Lord Minto, Morley Minto reform nineteen zero nine, जिसमें आपके सेपरेट इलेक्टोरेट की बात करी गई थी।
लॉर्ड चैम्सफोर्ड, ये मोंटेस्क्यू चैम्सफोर्ड रिफॉर्म के साथ संबंधित है। जब डियार्की की बात करी गई थी, द्वै शासन की बात करी गई थी, कहाँ पे द्वै शासन की बात करी गई थी? आपके प्रांतों के अंदर। और लॉर्ड हार्डिंग की अगर मैं बात करता हूँ तो ये वो है जब 1911 के अंदर कैपिटल अनाउंस करी गई थी कि हम दिल्ली कैपिटल जो है कलकत्ता से दिल्ली शिफ्ट करेंगे, और 1912 में करी गई थी। जब इन्होंने कैपिटल शिफ्ट करी थी तो लॉर्ड हार्डिंग के ऊपर बम फेंका गया था। आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हैं कि लॉर्ड हार्डिंग के ऊपर बम किसने फेंका था, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताएंगे। इसमें आंसर क्या बनेगा? A option, Lord Curzon. Next question, which one of the following is not a not a site for in situ method of conservation of nature. In situ का मतलब पता क्या होता है? इन सीटू का मतलब ये होता है कि अगर आप नेचुरल मेथड में, नेचुरल जैसे जैसे सपोज करो कि जहाँ पे आप जन्मे हो, अगर आप उसी नेचर में रह रहे हो, फॉर एग्जाम्पल प्लांट्स एनिमल्स कुछ भी हो, तो वो अपने एक नेचुरल इन्वायरमेंट में रहते हैं। अगर आप उसको पकड़ के ना रखो, ठीक है, नेचुरल इन्वायरमेंट में रहते हैं, खुले घूमते हैं, खाते पीते हैं, सब चीज़ चलती हैं, तो वो होता है इन सिटू। अगर आप उसके इन्वायरमेंट से आप निकाल के ले आए, अगर आप उसके इन्वायरमेंट से आप निकल निकाल के ले आए तो उसको आप क्या कहते हैं? एक्स सिटू कह देते हैं। और इन नेचुरल इन्वायरमेंट जो होता है वो कौन सा है? जैसे बायोस्फीयर रिजर्व हो गया, नेचुरल है, botanical garden, this is called ex situ, ये गार्डन में रख रहे हो आप बाहर। वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है नेचुरल है, नेशनल पार्क जो है नेचुरल है, तो मतलब ए सी डी जो है वो इन सिटू है और बोटेनिकल गार्डन जो है वो एक्स सिटू है। तो इसका आंसर क्या बनेगा आपका? बी ऑप्शन बनेगा, botanical garden is the right answer, वानस्पतिक उद्यान is the correct one, B option is the right answer. Next question, what was the purpose with which Sir William Wedderburn W S Kane had set up the Indian Parliamentary Committee in 1893? अठारह सौ तिरानवे के अंदर जो है इनके द्वारा, दो अंग्रेजों द्वारा इंडियन पार्लियामेंट्री कमेटी के अंदर जो है कॉन्स्टिट्यूट किया गया था। और पर्पस क्या था इसका? पर्पस ये था क्योंकि पहले इससे क्या था, 1885 का जब बनी थी आपकी इंडियन नेशनल कांग्रेस, तो उसमें जो है जो W C Banerjee was the chairperson, लेकिन किसकी रिकमेंडेशन, किसकी सहायता से बनी थी? ए ओ ह्यूम की सहायता से बनी थी। ए ओ ह्यूम, ठीक है, जो ए ओ ह्यूम है, ए ओ ह्यूम की मदद से बनी थी। लेकिन ए ओ ह्यूम जो है जनरल सेक्रेटरी बने थे यहाँ पे आईएनसी के, लेकिन इसके इनके अलावा भी दो पर्सन ऐसे थे जो इन्होंने एसोसिएट किया था, वो कौन थे? Sir William Wedderburn and W S जो है सॉरी विलियम वेडरबर्न और एक पर्सन थे justice John Jadon, justice John Jadon, ये थे, तीन लोग थे ये जो अंग्रेजों ने साथ दिया था, ठीक है। और इसीलिए विलियम वेडरबर्न और डब्ल्यू एस केन ने क्या किया था कि हाँ आप ऐसे करो कि जो इंडियंस है ना उनको कुछ राइट्स तो दो, पॉलिटिकल रिफॉर्म्स तो करो, ताकि जो है आपके वो देश में अच्छा सा काम कर पाएँ और अपना देश चला पाएँ, ठीक है, मतलब अपना काम कर पाएँ, क्योंकि उस टाइम पे मॉडरेट से नरम दल वाले लोग थे। तो इनका जो मेन उद्देश्य था वो क्या था, ताकि to agitate for the Indian political reforms in the house of the common. House of common के अंदर जो है ये लड़ पड़े थे, मतलब उनके भारतीय राजनीतिक सुधारों के लिए जो है उन्होंने आंदोलन कर दिया था कॉमन हाउस के अंदर, हाउस ऑफ कॉमन में जो ब्रिटिश गवर्नमेंट का हाउस है। आंसर इसमें क्या बनेगा? ए ऑप्शन बनेगा।
Next question, what is the difference between the vote on account and interim budget? Vote on account और इंटरिम बजट का क्या मतलब होता है, यानी कि अंतरिम बजट और vote on account. Vote on account का मतलब ये होता है कि जैसे सपोज करो कि आपके जो सपोज करो कि जैसे कि आपके आ, कोई आ, जैसे गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट आपकी जो है केयर टेकर गवर्नमेंट है, ठीक है, केयर टेकर गवर्नमेंट यानी कि ये गवर्नमेंट जाने वाली है, तो क्या होता है कि फेब में बजट पेश करते हैं, लेकिन जो पास होता है वो मई में होता है। अब फेब से मई का खर्चा चाहिए होगा, वो केयर टेकर अगर गवर्नमेंट खर्चा ले रही है तो that is called vote on account. और इसमें पैसा खर्चा कितना होता है, वन सिक्स, जितना आपका बजट होता है ना एक बटा छः पैसे दे देते हैं। लेकिन जो इंटरिम बजट होती है, अगर गवर्नमेंट को लगे कि हाँ वही गवर्नमेंट आएगी तो वो रेगुलर बजट पेश कर देती है, रेगुलर टाइप ऑफ बजट जिसे आप इंटरिम बजट कह देते हैं, जिसमें सारी चीज़ें बजट जैसी लिखी होती हैं, तो वो आपकी इंटरिम बजट देती है। और इंटरिम बजट का मतलब यहाँ पे ये हो गया कि इसमें आपका खर्चा भी लिखा होगा, एक्सपेंडिचर भी लिखा होगा, और इसमें लिखा होगा कि कहाँ से पैसा आया है, रिसीव हुआ है, ठीक है, ये दोनों चीज़ें लिखी होंगी। तो वोट ऑन अकाउंट जो है केयर टेकर गवर्नमेंट द्वारा और इंटरिम बजट रेगुलर गवर्नमेंट द्वारा, और वोट ऑन अकाउंट में एक्सपेंडिचर लिखा होता है, वो इंटरिम बजट में पूरा खर्चा और कहाँ से पैसा आएगा वो लिखा होता है। वोट ऑन अकाउंट में एक बटा छः पैसे मिलते हैं पूरे जितना भी बजट हो आपका। तो देखिए जी क्या है, provision of the vote on account is issued by the used by the regular government. नहीं, ये मैंने आपको बता दिया, वोट ऑन अकाउंट जो है केयर टेकर गवर्नमेंट द्वारा होता है, तो पहला स्टेटमेंट ये आपका गलत हो गया। दूसरा है vote on account only deals with expenditure in the government in is budget while an interim budget includes both expenditure and receipts. ये आपका पॉइंट बिल्कुल सही है। दूसरा पॉइंट आपका बिल्कुल सही है कि वोट ऑन अकाउंट जो होता है ये केवल सरकार के खर्चे का सौदा बजट है, लेकिन अंतरिम बजट में जो होता है खर्चे और रसीद दोनों शामिल होते हैं, तो इसलिए आंसर क्या बनेगा जी आपका बी ऑप्शन बनेगा। बी ऑप्शन केवल दो is the correct answer, B option. Next question, which of the following is an organic acid? कार्बनिक अम्ल जो है इनमें से कौन सा है? ऑर्गेनिक एसिड पूछ रहा है जी, कार्बनिक अम्ल कौन सा है? और ऑर्गेनिक वो होता है जो चीज़ें नेचुरल चीज़ें से प्रोड्यूस करते हैं, नेचुरल चीज़ों में यूज़ होता है, और इसमें यूज़ होता है आपका दैट इज़ एसिटिक एसिड. क्या answer is C option, acetic acid. Acetic acid का जो फॉर्मूला होता है C H three C O H होता है, जिसे आप इथेनोइक एसिड के नाम से भी जानते हैं, सिरका जिसे आप कहते हैं। और यहाँ पे हाइड्रोक्लोरिक एसिड है H C L. H C L जो निकलता है हमारे स्टमक से निकलता है, और स्टमक की कौन सी स्टमक यानी कि आपके अमाशय से, और स्टमक से कहाँ से निकलता है, ऑक्सिंटिक सेल से, जो डाइजेशन में आपके काम आता है। और नाइट्रिक एसिड की अगर मैं बात करूं तो एच एन ओ थ्री होता है, जो एच एन ओ थ्री है यही आपके जो जब पहली बारिश आती है तो देखने को मिलता है। Sulphuric acid H two S O four, king of acid भी इसको कहते हैं। आंसर इस क्या बनेगा, सी ऑप्शन बनेगा, acetic acid. Next question, which one of the following statement appropriately describe the fiscal fiscal stimulus? जो अभी नज़र में आया था आपको न्यूज़ में नजर आया था। राजकोषीय उत्तेजना जो वर्ड है इसका मतलब क्या होता है? फिस्कल स्टिमुलस का मतलब ये होता है कि जब गवर्नमेंट का काम ठप जाए, यानी कि गवर्नमेंट ना ग्रोथ कर पा रही है, जैसे अभी कोविड नाइन्टीन का प्रोसेस चल रहा है, तो ना तो ना तो लोग जो हैं वो घर घर पे बैठे हैं, काम नहीं कर पा रहे हैं प्रॉपर तरीके से, और गवर्नमेंट भी नहीं चल पा रही है, लोगों तक प्रॉपर तरीके से आपका काम नहीं मिल रहा, कुछ भी नहीं मिल रहा। तो इससे क्या होता है कि गवर्नमेंट ने अभी बीस लाख करोड़ रुपए की बात करी थी, फिस्कल स्टिमुलस की बात करी थी, कि जिसमें एक पॉजिटिव एक्शन लेती है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, ताकि जो है इकोनॉमिक एक्टिविटी को बढ़ाया जा सके, लोगों को इंप्लॉयमेंट दी जा सके, इंपोर्ट एक्सपोर्ट किया जा सके। तो ये क्या होता है? It is an intense affirmative action of the government to boost economic activities in the country. Answer इसमें क्या बनेगा? बी ऑप्शन बनेगा। ये देश में आर्थिक गतिविधियों को बढ़ावा देने के लिए सरकार की एक गहन सकारात्मक कार्रवाई होती है। Answer is B option is the right answer. Next question, Mahatma Gandhi said that some of its deepest conviction were reflected in a book titled Unto uh, Unto This Last. ये Unto This Last book जो है इन गांधी जी के ऊपर बड़ा प्रभाव डाला था, और ये बुक किसकी है? जॉन रस्किन की। ये भी आपको पता होना चाहिए, ये जॉन रस्किन की बुक है, क्लियर। और ये बुक का जो है बहुत ज़्यादा प्रभाव डाला था, and book transform his life, यानी कि उनकी लाइफ को चेंज कर दिया था, ठीक है, उनकी लाइफ को चेंज कर दिया था। What was the message from the book that transform Mahatma Gandhi? देखिए जॉन रस्किन की इस बुक से जब उन्होंने पढ़ा तो इन्होंने देखा कि अगर मैं अपना अच्छा कर रहा हूं ना तो मुझे सबके लिए अच्छा करना पड़ेगा। मतलब अगर मैं अच्छा कर रहा हूं तो इसका मतलब क्या है कि ऑब्वियसली बात है कि एक व्यक्ति का अगर अच्छा कर रहे हो तो उसी में ही सबकी भलाई शामिल है। जिसमें आपका गांधी जी का जो कॉन्सेप्ट आया था सर्वोदय, सर्वोदय यानी कि सबका उदय, राइजिंग ऑफ ऑल का जो कॉन्सेप्ट आया था, सर्वोदय कॉन्सेप्ट आया था, वो गांधी जी ने इसके ऊपर, इस बुक के ऊपर ही दिया था, ठीक है। तो इसका मतलब क्या होगा कि अगर आप, आप अच्छा कर रहे हो किसी का, ऑब्वियसली बात है सब व्यक्ति, अगर एक व्यक्ति का है, अगर आप अच्छा कर रहे हो, फॉर एग्जाम्पल देखिए, मैं नहीं कहता कि मैं बहुत अच्छा टीचर हूँ, मैं नहीं कहता कि मैं किसी की लाइफ नहीं चेंज कर सकता या करता हूँ या कुछ भी ऐसे है। अगर सपोज करो कि इस लेक्चर को पढ़ के मैं कहता हूँ कि भाई अगर मैं इसमें हंड्रेड क्वेश्चन डिस्कस करने जा रहा हूँ तो हंड्रेड क्वेश्चन में से अगर आपके पेपर में तीन क्वेश्चन भी आ गए, ठीक है, तो आपके लिए मेजर चेंज हो जाएगा। मतलब तीन का छः सीधा नंबर हो गए, हो सकता है कि सीधे के सीधे आपको पांच दिख जाएं, हो सकता है दस भी दिख जाएं। अगर आपको इनमें से क्वेश्चन नजर आ गए, मेरी एक्सप्लेनेशन में आपको नजर आ गए कि पेपर में ऐसे क्वेश्चन पड़े हैं, तो आपकी तो लाइफ चेंज होगी ना। तो इसका मतलब क्या है कि अगर मैं एक बंदा भी मेरा इस लेक्चर को बहुत ढंग से सुन रहा है, अगर मैंने उसकी लाइफ चेंज कर दी ना तो मेरे लिए बहुत है। That means मैंने उसका उदय कर दिया, सर्वोदय कर दिया, और बच्चे तो बहुत सारे देख रहे हैं, तो उसमें सबका उदय होने वाला कॉन्सेप्ट आता है। ये महात्मा गांधी जी का कॉन्सेप्ट था। तो that means the good of the individual is contained in the good of all. That means B option क्या बनेगा, राइट आंसर बनेगा। एक व्यक्ति की अगर भलाई कर रहे हो तो सभी के हित में वो निहित है। लेकिन यहाँ देखिए कि यहाँ पे आपने एक व्यक्ति की हेल्प कर रहे हो, इसमें ये नहीं है कि हाँ जी पुअर को हेल्प कर दी है, डिप्रेस क्लास को हेल्प कर दिया, किसी भी व्यक्ति की अगर आप हेल्प कर रहे हो तो उसमें आपको बेनिफिट नजर आएगा ही आएगा, ये ध्यान रखना। आंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका, आंसर इसमें क्या बनेगा, B option is the correct one, B option is the right answer बनेगा इसमें से, ठीक है, बी ऑप्शन।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the consider the following actions with the government can take. ये देखिए जी कब कह रहा है, जब करंट अकाउंट डेफिसिट चल रहा था। अब करंट अकाउंट डेफिसिट का मतलब पता क्या होता है? करंट अकाउंट डेफिसिट का मतलब वो होता है कि जब आपके घाटा पड़ रहा हो गवर्नमेंट का, ठीक है। सो गवर्नमेंट का घाटा कब पड़ेगा? गवर्नमेंट का घाटा पड़ेगा जैसे फॉर एग्जांपल आपका इंपोर्ट एक्सपोर्ट की बात चल रही हो, ठीक है। तो इंपोर्ट एक्सपोर्ट की बात चल रही हो और इंपोर्ट एक्सपोर्ट में जो है गवर्नमेंट का कोई घाटा पड़ जाए, ठीक है। इंपोर्ट एक्सपोर्ट में अगर गवर्नमेंट का जो है घाटा पड़ गया, करंट अकाउंट डेफिसिट हो जाएगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल हमारे देश में इंपोर्ट ज्यादा हो गया, इंपोर्ट बढ़ गया एक्सपोर्ट से, ठीक है। इंपोर्ट अगर एक्सपोर्ट से बढ़ जाए तो उसमें केस में ये नजर आपको देखने को आपको मिलता है, import is greater than the export, ठीक है। अब इस केस में क्या नजर आता है आपको? इस केस में नजर आता है कि जब इंपोर्ट बढ़ गया तो आपका एक्सपोर्ट कम हो गया और जिससे हमारे गवर्नमेंट को घाटा बढ़ गया, that is called that is called आपका uh, जो है current account deficit. Clear, that is called current account deficit. अब क्वेश्चन क्या कह रहा है कि हमें इसको रिड्यूस करना है, तो रिड्यूस कैसे करेंगे भाई? अब रिड्यूस इसलिए करेंगे कि आप ऐसे करो कि आप जो है जो I mean to say export बढ़ा दो। अब एक्सपोर्ट कैसे बढ़ाया जाएगा? एक्सपोर्ट बढ़ाने के लिए या तो आप एक्सपोर्ट बढ़ा दो या फिर आपके पास पैसे आ जाएं, या फिर कुछ इस तरीके के हेल्प करो कि मतलब एट द एंड जो है आपके पास पैसा आना चाहिए, तभी आपका करंट अकाउंट डेफिसिट कम हो पाएगा। या फिर आप इंपोर्ट के ऊपर जो है इंपोर्ट जो चीज़ें हैं वो कम कर दो, एक्सपोर्ट बढ़ा दो, किसी भी तरीके से। लेकिन अब इसमें हमें फिनोमिना समझना पड़ेगा कि वो कैसे आएगा, ठीक है। तो first of the first of all जो है यहाँ पे लिखा हुआ है devaluing the domestic currency. Devaluing the domestic currency का मतलब पता क्या है कि अगर आप करेंसी जो डोमेस्टिक करेंसी है आपकी, जो करंट कंट्री की डोमेस्टिक करेंसी है, अगर आप इसकी वैल्यू कम कर दो, अगर आप इसकी वैल्यू कम कर दो, फॉर एग्जांपल एक डॉलर है साठ रुपए का, अब आप एक डॉलर जो है सत्तर रुपए का कर दो, ठीक है। मतलब क्या हो गया, वैल्यू गिर गई। अब एक पहले एक डॉलर साठ रुपए का था, अब सत्तर का। फॉरेन वाले के लिए क्या हो गया, ज़्यादा ज़्यादा रुपए मिलेंगे तो वो जल्दी से जल्दी यहाँ पे खरीदने आएगा। तो इससे क्या होगा कि आप एक्सपोर्ट करने लग जाओगे, एक्सपोर्ट करोगे तो ऑब्वियसली बात है आपकी देश में जो है वैल्यू जो है आपकी एक्सपोर्ट बढ़ जाएगा। दूसरा जो है reduction in the export subsidy. अब आप जो है अगर आप सपोज करो कि देश का जो है अच्छा करना जा रहे हो और एक्सपोर्ट कर रहे हो, जब आप एक्सपोर्ट कर रहे हो ना तो आप एक्सपोर्ट देने में सब्सिडी देते हो कि हाँ भाई अगर तुम्हें कोई घाटा होता है ना तो हम आपको दे देंगे, मतलब कंपनी को दे देंगे, और उसमें आप कमी कर दो, एक्सपोर्ट सब्सिडी में रिडक्शन कर दो, तो उसमें क्या होगा, जब आप रिड्यूस कर देगी जो सब्सिडी कम कर दोगे तो ऑब्वियसली बात है महंगा बिकेगा। तो अब इससे क्या होगा, आपके पास पैसा ज़्यादा आएगा, तो अगेन ये भी प्रोसेस आएगा। नेक्स्ट है adopting suitable policies which attract FDI and more funds from FII. लेकिन ध्यान रखिए जब भी एफडीआई की बात आ रही है ना, एफडीआई और एफआईआई की, पहली बात तो ये करंट अकाउंट डेफिसिट का पार्ट नहीं है। एफडीआई जो पार्ट होता है मैंने अभी आपको बताया था ये कैपिटल अकाउंट का हिस्सा होता है, एफडीआई और एफआईआई। करंट अकाउंट में पहले दो कॉन्सेप्ट ये आएंगे, तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका ए एंड बी, यानी कि ए ऑप्शन बनेगा, first and two is the correct one. ध्यान रखना एफडीआई और एफआई जो है कैपिटल अकाउंट का हिस्सा होते हैं।
Next question, what is Jadugoda known for? Jadugoda जो है वो किस चीज़ के लिए जाना जाता है? जादूगोड़ा जाना जाता है यूरेनियम डिपॉजिट्स के लिए। आंसर इसमें क्या बनेगा? डी ऑप्शन बनेगा, यूरेनियम डिपॉजिट्स के लिए। D option is the correct one, uranium deposit. और यूरेनियम की ओर जो है वो है पिच ब्लैंड, पिच ब्लैंड, ये भी आपको याद रखना है। और यूरेनियम को हम यूज़ करते हैं as a nuclear fuel use करते हैं न्यूक्लियर रिएक्टर के अंदर। और ये माइंस कहाँ पे हैं? झारखंड के अंदर हैं, झारखंड के अंदर। क्लियर? आंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका? D option, uranium deposits. अच्छा एक चीज़ देखिए, यहाँ पे एक वर्ड लिखा हुआ है one rhino, one horned rhino, एक सिंग वाला गेंडा। ये कहाँ पे देखने को मिलता है आपको? काजीरंगा नेशनल पार्क में। ये भी आपको याद कर लीजिए। काजीरंगा नेशनल पार्क कहाँ पे है? असम में, असम में। नेक्स्ट देखते हैं अगला question, India is regarded as a country with the demographic dividend. Demographic dividend word का मतलब क्या होता है कि जहां पे भाई आपकी प्रोडक्शन करने वाली एज जो है वो ज़्यादा हो, जाने के चीज़ों को, आई मीन टू से जो चीज़ों प्रोडक्शन करने वाली जो चीज़ है वो ज़्यादा हो, that means किसी के ऊपर डिपेंडेंट वाली एज ना हो। तो इसका मतलब वो कौन सी एज होती है? पंद्रह से चौंसठ वाली एज होती है, जहाँ पे आप प्रोडक्टिविटी बहुत ज़्यादा करते हो, किसी के ऊपर डिपेंडेंट नहीं होते। यानी कि पंद्रह से अगर कम होते हो तो डिपेंडेंट है, सिक्सटी फोर से अगर एजेड है तो भी आप डिपेंडेंट है। पंद्रह से सिक्सटी फोर एज वाले डेमोग्राफिक डिविडेंड का हिस्सा बनते हैं, जो हमारे देश में सबसे ज़्यादा देखने को आपको मिलती है। तो इसका मतलब आंसर क्या बनेगा? It's high population in the age group of fifteen to sixty four years age, यानी कि बी ऑप्शन क्या बनेगा? करेक्ट आंसर बनेगा। Answer is B option. Next question, which of the following is not connective tissue? इनमें से कौन सा जो है संयोजी उत्तक नहीं है? कौन सा संयोजी उत्तक नहीं है? तो पहले देखिए जी, बोन बिल्कुल है, बोन तो जोड़ती है जी, कैल्शियम और फास्फोरस की बनी होती है, दो हड्डियों को जोड़ती है, फाइबर के साथ जोड़ती है। कार्टिलेजेस जो होते हैं ये बिल्कुल जी कनेक्टिव टिश्यू है, जो जॉइंट्स, जॉइंट्स वगैरह के साथ, एल्बो, रिब्स के साथ जो है जुड़ा होता है, ये भी आता है। ब्लड, ब्लड बिल्कुल जी कनेक्टिव टिश्यू है, ये फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू है, तरल संयोजी उत्तक है, क्लियर, ये भी आपका आता है। Skeletal muscle is not the connective tissue. Skeletal muscle जो है, कंकाल की मांसपेशियां जो हैं वो कोई भी इसमें कनेक्टिव टिश्यू नहीं आता, संयोजी उत्तक नहीं आता। आंसर इसमें क्या बनेगा? डी ऑप्शन बनेगा, क्योंकि उसने नॉट पूछा था। D option is the correct one. Next question, इनमें से निम्नलिखित के ऊपर विचार करना है जी। Which of the which of the above add carbon dioxide to the carbon cycle on the earth, यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड जो है जिसने कार्बन कार्बन डाइऑक्साइड जिसने carbon cycle on the earth के अंदर जो है ऐड करता है। देखिए कार्बन साइकिल के अंदर आपकी ऑक्सीजन बाहर भी जाएगी और अंदर भी आएगी, लेकिन इसने क्वेश्चन ध्यान से देखिए, स्पेसिफिक इसने बोल दिया ऐड करता है। फोटोसिंथेसिस में ऐड नहीं होती, यानी कि प्रकाश संश्लेषण में ऐड नहीं होती, वो कार्बन डाइऑक्साइड को यूज करता है, ऑक्सीजन को यूज करता है और वाटर को, कार्बन डाइऑक्साइड को यूज करता है, वाटर को यूज करता है और ग्लूकोज बनाता है और ऑक्सीजन छोड़ता है। तो इसमें तो ऐड हो ही नहीं रही, इसमें तो यूज कर रहे हैं। रेस्पिरेशन में बिल्कुल हो रही है, वॉल्केनिक एक्शन के अंदर बिल्कुल हो रही है, ज्वालामुखी क्रिया में।
ऑर्गेनिक मैटर्स को डीके करते हैं तो इसमें भी होती है। तो मतलब ए ऑप्शन नहीं बनेगा, बाकी आंसर बनेंगे, दूसरा तीसरा चौथा आंसर बनेगा राइट आंसर, क्योंकि फोटोसिंथेसिस के अंदर, प्रकाश संश्लेषण के अंदर जो है हम ऑक्सीजन सॉरी कार्बन डाइऑक्साइड को यूज करते हैं, ऐड नहीं करते। ऐड का मतलब क्या कि उस साइकिल के अंदर ज्यादा से ज्यादा आए। जब आप यूज कर रहे हो तो आप खा गए हो उसको, ठीक है, मतलब अगर हम नॉर्मल बात करें प्लांट्स उसको खा गए हैं, मतलब एटमॉस्फेयर में नहीं रही, वैसे तो है ही है ना, लेकिन अदरवाइज वो तो खा गए ना, तो इसका मतलब क्या हो गया भाई, ऐड ना होके वो लॉस हो रहा है कार्बन डाइऑक्साइड का। इसीलिए आंसर क्या बनेगा, दूसरा तीसरा चौथा is the correct answer. Next question, during whose reign did the Moroccan traveller Ibn Battuta, पहले तो ये पता होना चाहिए मोरक्को से आया था, Ibn Battuta visit during the fourteen century. इनमें से कौन सा जो है पर्सन जो आया था, Uh, कौन सा पर्सन जो आया था इब्न बतूता किसके टाइम पे आया था फोर्टीन सेंचुरी में? ये आया था मोहम्मद बिन तुगलक के टाइम पे। आंसर इसमें क्या बनेगा, डी ऑप्शन बनेगा। मोहम्मद बिन तुगलक जो है, जिसे आप वाइजेस्ट फूल ऑफ इंडिया भी आप कहते हैं, क्योंकि इन्होंने पांच काम ऐसे किए थे। शॉर्ट में बताऊंगा मैं इसको कि कौन से पांच काम किए थे ऐसे। दिल्ली टू दौलताबाद देवगिरी जो है कैपिटल शिफ्ट करी थी इसने, और दूसरा टोकन करेंसी की काम चलाया था, दोआब के अंदर टैक्स डबल टैक्स कर दिया था, और खुरासान एक्सपीडिशन के लिए बात कर रहा था जो है इराक के लिए, सब कुछ फेल हुआ था, और कुमाऊं हिल्स के ऊपर अटैक करने की बात कर रहा था, तो ये सारी चीज़ें इसकी उल्ट पड़ गई थी। आंसर इसमें क्या बनेगा आपका, डी ऑप्शन बनेगा। जलालुद्दीन खिलजी ये ऐसे पर्सन है जिसने बोला था कि इंडिया कभी भी इस्लामिक स्टेट नहीं बन सकती, ऑब्वियसली बात है क्योंकि हिंदू ही बहुत ज़्यादा हैं। फिरोज शाह तुगलक, फिरोज शाह तुगलक ऐसे पर्सन हैं जो जिनको स्लेव रखने का बड़ा शौक था, गुलाम रखने का। दीवाने बंदगन, दीवाने बंदगन जो है इन्होंने बनवाया था, दीवाने बंदगन डिपार्टमेंट, ठीक है। और इन्होंने बुक लिखी थी फतूहत ए फिरोज शाही, फतूहत ए फिरोज शाही नाम की पुस्तक भी लिखी है, ठीक है। और one more is Alauddin Khilji की अगर मैं बात करता हूं तो अलाउद्दीन जो अलाउद्दीन खिलजी हैं, अलाउद्दीन खिलजी जो हैं, इनको दूसरा सिकंदर भी कहते हैं क्योंकि इन्होंने पूरा का पूरा साउथ इंडिया तक जो है रूल किया था। अलाउद्दीन खिलजी ने मैक्सिमम मंगोल्स का जो है देखा है, मंगोल्स को अटैक जो है मैक्सिमम देखा है। और अलाउद्दीन खिलजी का जो ओरिजिनल नेम था that was Ali Gurshasp, Ali Gurshasp is the name, ये ध्यान रखिए। तो आंसर इसमें क्या बनेगा जी, D option Mohammad bin Tughlaq. Next, if RBI reduces the cash reserve ratio it will, देखिए क्या ध्यान से समझिए, cash reserve ratio that is CRR। अब सीआरआर का मतलब क्या होता है कि अगर आरबीआई जो है कुछ पैसा, सॉरी जो बैंक होते हैं वो कुछ पैसा जो होता है वो आरबीआई के पास जमा करते हैं, किस फॉर्म में, कैश फॉर्म में, जिसमें आरबीआई जो है वो बैंक को कोई भी ब्याज नहीं देती, ये चीज़ ध्यान रखिए। तो अगर बैंक जो है आरबीआई के पास पैसा जमा कर रहा है तो इसका मतलब वो हम पे जमा हो रहे हैं। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है कि अगर उसने रिड्यूस कर दे, अगर वो रिड्यूस कर दे, यानी कि अगर मैं कहूँ कि पहले पाँच रुपये जा रहे थे अब चार रुपये जा रहे हैं, तो इसका मतलब बैंक के पास ज़्यादा ज़्यादा पैसा आ गया और आरबीआई के पास पैसा नहीं होगा। और इससे क्या कर रहे हैं हम, ऋण निर्माण जो है बढ़ा रहे हैं। ऑब्वियसली बात है बैंक के अगर पास पैसा आ गया तो ऑब्वियसली बात है बैंक क्या करेगा, लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा पैसा देगा मार्केट के अंदर। तो इसका मतलब इंक्रीज क्रेडिट क्रिएशन हम कर रहे हैं, क्रेडिट के लिए कर रहे हैं। तो आंसर इसमें क्या बनेगा, ए ऑप्शन बनेगा correct answer. Next question, while cooking if the bottom of a vessel is getting blackened on the outside it means that, इसका मतलब क्या होता है, अगर अगर जो है अगर वेसल जो है बाहर नीचे से काली हो जाए तो उसमें आपको क्या देखने को आपको मिलता है। देखिए जब भी ब्लैक पोर्शन आ जाए ना तो उसमें कार्बन पार्टिकल्स आपके ज़्यादा होते हैं और अनबर्न्ड कार्बन पार्टिकल्स होते हैं, और इसका मतलब वहाँ पे फ्यूल जो है प्रॉपर तरीके से जल नहीं पाया है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा जी, आपका बी ऑप्शन बनेगा, the fuel is not burning completely, ईंधन पूरी तरह से जल नहीं रहा है। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। Next question, the largest committee of the parliament of India is, इसमें सबसे बड़ी कमेटी जो है पार्लियामेंट की वो कौन सी है, एस्टिमेट कमेटी है, समय अनुमान समिति है, जिसके अंदर जो है तीस लोग होते हैं और तीस के तीस लोकसभा से देखने को आपको मिलते हैं और ये बजट्स वगैरह के एस्टिमेट्स वगैरह देखने को आपको मिलते हैं। बजट एस्टिमेट कमेटी और पब्लिक अकाउंट कमेटी जो है वो सिस्टर कमेटीज होती हैं, दोनों जुड़वा ट्विंस भी कह देते हैं। पब्लिक अकाउंट कमेटी के अंदर बाईस लोग होते हैं, पंद्रह और सात, पंद्रह जो होते हैं वो लोकसभा से और सात जो होते हैं वो राज्यसभा से देखने को मिलते हैं। पब्लिक अकाउंट कमेटी जो होती है ये क्या करती है कि जितने भी कैग रिपोर्ट्स देते हैं, कैग जो पब्लिश करती है, कैग की रिपोर्ट को पब्लिश करने वाली अथॉरिटी वो है पैक, जिसे आप पब्लिक अकाउंट कमेटी कहते हैं। और आंसर इसमें क्या बनेगा जी, आपका बी ऑप्शन बनेगा, that is estimate committee is the correct answer. Next question, which of the following pollutant is a major contributor of the photochemical smog? Photochemical यानी कि लाइट में केमिकल भी चल रहा है, स्मोक भी चल रहा है। इसमें देखिए ध्यान से वर्ड्स को तोड़ना है। फोटो मतलब लाइट, केमिकल मतलब रासायनिक, स्मोक मतलब जो दो चीज़ों से मिलता है, स्मोक धुआं और फॉग जो ठंडक जो होती है, कोहरा जो होता है, इन सारी चीज़ों से मिलते हैं तो फोटोकेमिकल स्मोक बनती है। अब बात यह है कि इसमें कौन सा ऐसा मेजर पॉल्यूटेंट है जो देखने को मिलता है, तो वो है जी आपका that is nitrogen dioxide. Nitrogen dioxide is the correct answer, D option. और मैं आपको बता दूं जैसे हाइड्रोक्स हाइड्रोपरोक्साइड है, परऑक्सीटाइल नाइट्रेट है, जो है आपका ओजोन है, ये आपके सेकेंडरी पॉल्यूटेंट हैं, ये भी करते हैं, ये भी फोटोकेमिकल स्मोक करते हैं, लेकिन सेकेंडरी हैं। लेकिन नाइट्रोजन डाइऑक्साइड जो है वो प्राइमरी है, तो प्राइमरी ही पूछेगा ना, मेजर तो वही होगा प्राइमरी वाला हिस्सा। तो आंसर इसमें क्या बनेगा, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड। और इसके अलावा जो है इसके ऑक्साइड के अलावा जो है नाइट्रोजन ऑक्साइड के अलावा कार्बन मोनोऑक्साइड हो गया, पर्टिकुलेट मैटर्स हो गया, मरकरी हो गया, तो these are also the primary pollutant. तो आंसर इसमें क्या बनेगा, डी ऑप्शन बनेगा।
Next, cod liver oil from the fish is rich in which vitamin. देखिए दो विटामिन होते हैं, मेनली जो होता है वो होता है आपका मछली के, जो मछली का तेल होता है उसमें विटामिन डी देखने को आपको सबसे ज़्यादा मिलता है, लेकिन नो डाउट उसमें विटामिन ए भी होता है, लेकिन आंसर इसमें डी बनेगा क्योंकि ऑप्शन अलग अलग हैं। यहाँ पे ए, यहाँ पे आता है ए एंड बी, तो आंसर आप लगा देते हैं कि ए एंड बी, तो आंसर इसमें क्या बनेगा, डी ऑप्शन बनेगा। और प्लस जो कोड लिवर ऑयल है यानी कि मच्छी का तेल जो होता है, इसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड देखने को मिलते हैं, ओमेगा थ्री फैटी एसिड, ये क्लियर होना चाहिए आपके दिमाग में, ओमेगा थ्री फैटी एसिड। और विटामिन डी जो होता है इसको और क्या कहते हैं आप, कैल्सीफेरोल कहते हैं, सनशाइन विटामिन कहते हैं, सनशाइन विटामिन क्योंकि सन की किरणें से मिलता है, और इसकी कमी से रिकेट्स और ऑस्टियोमलेशिया होता है, यानी कि हड्डियां कमज़ोर हो जाती हैं। हड्डियों के लिए दो चीज़ें चाहिए, एक कैल्शियम और एक फास्फोरस। विटामिन बी वन लिखूंगा मैं यहाँ पे ताकि आपको याद हो, थायमिन, और इसकी कमी से होता है बेरी बेरी, ठीक है। विटामिन सी जो होता है, vitamin C is called ascorbic acid, ascorbic acid कहते हैं, और इसकी कमी से होता है स्कर्वी, ठीक है। और विटामिन ए की अगर हम बात करें, विटामिन ए को हम कहते हैं रेटिनॉल, और इसकी कमी से होता है नाइट ब्लाइंडनेस, रात को नहीं दिखता। और एक होता है जीरोप्थैल्मिया, जीरोप्थैल्मिया मतलब जो है आंखें सूख जाती हैं। आंसर इसमें क्या बनेगा, बी ऑप्शन बनेगा, vitamin D. Next question, the Central Institute of Indian Languages is located at, जो भारतीय, जो भारतीय भाषाओं के जो केंद्रीय, केंद्रीय संस्थान है वो कहाँ पे स्थित देखने को आपको मिलता है, वो देखने को मिलता है आपको मैसूर के अंदर। D option is the right answer, D option. और यहाँ पे central food technology, central food central food technology research institute भी है यहाँ पे, central food technology research institute, clear, food के लिए। और यहाँ पे लिखा हुआ है जी चेन्नई, चेन्नई के अंदर जो है वैसे तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है बट बता देता हूँ, national institute of, national institute of ocean technology, national institute of ocean technology. लेकिन अगर आपसे पूछा जाए national centre for polar research, ठीक है, national centre for ocean and polar research, ocean and polar research, इसका हेडक्वार्टर पता कहाँ पे है, गोवा में, ये ध्यान रखना। मुंबई के अंदर अगर हम बात करें तो टी आई एफ आर है यहाँ पे, T I F R Tata institute of fundamental research देखने को आपको मिलता है, ठीक है। और सेंट्रल इंस्टीट्यूट ऑफ फिशरी भी है यहाँ पे है, फिशरी का डिपार्टमेंट। कोलकाता के अंदर अगर मैं बात करता हूँ तो कोलकाता के अंदर आप एक याद कर लो, साहा इंस्टीट्यूट, ये पूछे जाते हैं पेपर में, तभी मैंने इतने लिखा, लिख दिए, Saha institute of physics, answer इसमें डी ऑप्शन बनेगा। Next question, what are those bacteria that are long in size. इनमें से सबसे जो बैक्टीरिया हैं जो लंबे हैं वो कौन से हैं? इनमें से जो लंबे बैक्टीरिया होते हैं वो होते हैं bacilli, answer is B option. और बेसिलाई जो होते हैं ये एक रॉड शेप होते हैं, रॉड शेप इस तरीके से, ठीक है, रॉड शेप होते हैं। स्पाइरल मतलब इस तरीके के, स्पाइरल, स्पाइरल जिसे आप विब्रियो कहते हैं, क्लियर। कोकस, कोकस होते हैं राउंड वाले इस तरीके से जो होते हैं, क्लियर। एंड विब्रियो विब्रियो जो होते हैं दैट इज सॉरी स्पाइरल हो गया, ये होते हैं स्पाइरल वाले, स्पाइरुलम कहते हैं उसको, ठीक है। और जो विब्रियो होते हैं ना ये होते हैं कोमा शेप्ड, कोमा, ठीक है, ऐसे। तो ये याद रखना है आपको, आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा, बेसिलाई सबसे लंबे होते हैं। Next, Himalayas is the an example of, Himalaya जो है इनमें से किसका उदाहरण है? हिमालय जो है वो यंगेस्ट फोल्ड माउंटेन है, यंग फोल्ड माउंटेन है। अब यंगेस्ट फोल्ड माउंटेन का मतलब पता है क्या कि ये टेक्टोनिक्स, प्लेट टेक्टोनिक के कारण बनती हैं, प्लेट टेक्टोनिक के कारण, ठीक है, जिसमें आपकी हिमालयन एंड यूरेशियन प्लेट जो है आपकी आपस में मिलती हैं और जो हिमालयज हैं वो बढ़ते जा रहे हैं और हिमालयज का ओरिजिन जो है वो टेथिस सी से देखने को आपको मिलता है, टेथिस सी से। और ये कौन सी एग्जांपल है जी फोल्ड माउंटेन्स की? Option is A is the correct answer. और हमारे इंडिया में एक ओल्डेस्ट फोल्ड माउंटेन है और वो कौन सी है? Aravallis. Aravallis are the oldest fold mountain. और अरावलीज की सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है? गुरु शिखर, ये भी आपको याद रखना है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? A option, that is fold mountains. Next, what who has written the book of origin of species? Origin of species की जो है बुक किसने लिखी है इनमें से? जिन्होंने थियरी ऑफ नेचुरल सिलेक्शन भी लिखा हुआ है, नेचुरल सिलेक्शन की थियरी, यानी कि प्राकृतिक चीज़ें कोई ना कोई सिलेक्ट करता है, तो वो लिखा हुआ है डार्विन ने। Answer is D option, D option is the correct answer. यहाँ पे मेंडल लिखा हुआ है, फादर ऑफ जेनेटिक्स, आनुवंशिकी के जनक कहते हैं। मेंडल ने जो है पी प्लांट के ऊपर जो है एक्सपेरिमेंट किया था। Pisum sativum is the name, full जो आपका साइंटिफिक नेम है पाइसम सैटिवम, ये भी आपको याद रखना है। लेमार्क का जो नाम जुड़ा हुआ है, लेमार्क का जो नाम जुड़ा हुआ है ये आपका आ, इसने बुक लिखी थी that is philosophic zoologic, philosophic zoologic, clear. Evolutionary theory इन्होंने भी दी है, यूलॉगिक, यूलॉगिक, ठीक है, ये ध्यान रखना है। और लीनियस का जो नाम है फादर ऑफ टैक्सोनॉमी कहते हैं कि कोई भी नई स्पीशीज आप ढूंढते हो, नॉमेनक्लेचर करते हो इनके अकॉर्डिंग। और लीनियस ने जो है एक बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर का कॉन्सेप्ट दिया था। बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर का मतलब कोई नाम जो होता है जीनस है, स्पीशीज है। और लीनियस ने जो है एक चीज़ बुक लिखी थी that is Systema Nature, Systema Nature, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। आंसर इसमें क्या बनेगा? डी ऑप्शन बनेगा, Darwin is the correct one. Next, which of the following country is the largest producer of saffron? जो के, जो केसर है सबसे ज़्यादा उत्पादन करने वाला देश कौन सा है? वो है ईरान, डी ऑप्शन। और इंडिया में जो है कश्मीर, इंडिया में जो है कश्मीर से पैदा होता है और कश्मीर में सैफरन को जो है अभी स्टेटस भी मिला है, जीआई टैग में मिला है, geographical indicator. Next, which of the following polymeric material is used for making bullet proof jackets? Bullet proof jacket इसमें से किसके द्वारा बनाई जाती हैं? वो है Kevlar. Answer is C option is the correct answer. Clear. Bullet proof vest वगैरह ये बनाते हैं। नायलॉन सिक्स सिक्स की अगर मैं बात करता हूँ तो नायलॉन सिक्स सिक्स जो है आपके फाइबर, ठीक है, फाइबर टेक्सटाइल्स, उसमें काम देखने को आपको मिलता है, क्लियर। और रेयॉन जो है ये बनता है सेलुलोज से, और आर्टिफिशियल सिल्क जो होता है आपका सेलुलोज से बनता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। सेलुलोज जो है प्लांट की आउटर लेयर होती है। और डेक्रॉन की अगर मैं बात करूं कि ये हाई फाइब हाई प्रेशर और हाई प्रेशर जो जो आप ऐसे कह लो कि जो कर्टन्स वगैरह होते हैं ना, वो कर्टन्स वगैरह तो वेट और ड्राई जो होते हैं, वेट गीले और ड्राई रहने वाले जो होते हैं वो डेक्रॉन से बनते हैं। तो ये चीज़ ध्यान रखनी है। आंसर इसमें क्या बनेगा, C option, Kevlar is the correct answer. और अगर आपसे एक और पूछता हूँ कि लेक्सन भी ना आप नाम याद रखिए, लेक्सन भी जो है बुलेट प्रूफ जो ग्लासेस वगैरह होते हैं उसमें यूज़ होता है as a polymer. Next, battle of Haldighati in 1576 was fought between Akbar and, देखिए 1576 का जो युद्ध हुआ था बैटल ऑफ हल्दी घाटी का, वो किसमें और किसमें देखने को मिला था? ये एक्चुअली हम बोलते हैं कि अकबर और महाराणा प्रताप की जो है लड़ाई देखने को आपको मिली थी, लेकिन अकबर ना लड़के महाराणा प्रताप से कौन लड़ा था? मान सिंह लड़ा था, मान सिंह ऑफ अम्बेर लड़ा था। तो ये लड़ाई किसमें है जी? अकबर और महाराणा प्रताप की। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। और यहाँ पे है शेरशाह, शेरशाह सूरी की लड़ाइयाँ हुई थी दो, पंद्रह सौ उनतालीस, पंद्रह सौ चालीस में। पंद्रह सौ उनतालीस चालीस में लड़ाई हुई थी हुमायूं के साथ। पहले लड़ाई जो हुई थी वो थी कन, जो है चौसा की, बैटल ऑफ चौसा। हारा था कौन? हुमायूं। 1540 में तो भगाई दिया था। और ये हुई थी कन्नौज की लड़ाई, बैटल ऑफ कन्नौज, जिसे आप बिलग्राम की लड़ाई भी आप कहते हैं, बिलग्राम, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। और शेरशाह सूरी का जो टॉम है वो कहाँ पे है? सासाराम बिहार में, सासाराम बिहार में। शेरशाह सूरी का ओरिजिनल नेम क्या है? फरीद है। और इन्होंने पुराना किला जो ओल्ड फोर्ट दिल्ली के अंदर इन्होंने बनवाया था। हेमू विक्रमादित्य की अगर मैं बात करता हूं तो इन्होंने सेकंड बैटल ऑफ पानीपत लड़ी थी, सेकंड बैटल ऑफ पानीपत 1556 में, 1556 में अकबर के साथ। नादिर शाह आया था सत्रह सौ उनतालीस ईस्वी में और हमारा पीकॉक थ्रोन जो है उठा के ले गया था मयूर सिंहासन जो शाहजहां ने बनवाया था। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। Next, what is the transplantation of the graft between the genetically identical individual. दो आ, समान व्यक्तियों के बीच में जो ग्राफ्ट का यानी कि ग्राफ्ट किया जाता है तो वो जेनेटिकली सिमिलर, जेनेटिकली आइडेंटिकल मतलब बिल्कुल क्लोन की बात चल रही है, तो वो क्या होता है? दैट इज कॉल्ड आइसोग्राफ्ट होता है। उसको क्या कहते हैं हम? आइसोग्राफ्ट कहते हैं। Answer is B. ऑटोग्राफ्ट का मतलब पता क्या होता है कि अगर आप किसी ऑटो मतलब खुद से, अगर हम कहें कि ये कोई बॉडी है, बॉडी का कोई हिस्से से हमने हिस्सा लिया और दूसरे बॉडी के ऊपर लगा दिया, मतलब सेम बॉडी की अगर हम बात कर रहे हैं, सेम बॉडी की, तो ऑटोग्राफ्ट। अगर हम आइडेंटिकल इंडिविजुअल्स की बात कर रहे हैं तो आइसोग्राफ्ट। एलो मतलब डिफरेंट होता है। एलो का मतलब ये होता है कि हाँ, कि हमने जो है स्पीशीज सेम रखी है, इसमें स्पीशीज़ जो है वो सेम है, लेकिन स्पीशीज सेम का मतलब जो हमारे ह्यूमन है, ह्यूमन कैटेगरी के अंदर ही, लेकिन मेल का फीमेल को लगा सकते हो, फीमेल का मेल को लगा सकते हो, कोई भी जो है बॉडी का हिस्सा, ठीक है, दैट इज कॉल्ड, अगर आप ट्रांसप्लांट कर रहे हैं मतलब जेनेटिकली चाहे ट्रांसप्लांट कर रहे हैं तो दैट इज कॉल्ड एलोग्राफ्ट, अगर सेम स्पीशीज में कर रहे हैं। अगर आप जीनोग्राफ्ट कर रहे हैं तो इसका मतलब आप डिफरेंट स्पीशीज का इस्तेमाल कर रहे हैं यहाँ पे, यानी कि जातियां ही दो अलग अलग कर दी, एनिमल, एनिमल हो सकता है, ह्यूमन मतलब मैमल कैटेगरी हो सकती है, कोई और स्पीशीज भी हो सकती है। इसमें अगर आप डिफरेंट स्पीशीज का करोगे तो दैट इज कॉल्ड जीनोग्राफ्ट। ये क्लियर होना चाहिए, आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। नेक्स्ट, एटॉमिक नंबर जो होता है, परमाणु संख्या जो होती है किसी भी एटम के बीच में, वो क्या दर्शाती है? वो उसका प्रोटॉन दिखाती है। आंसर इसमें क्या बनेगा? बी। कई बच्चे कहेंगे सर इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन बराबर होते हैं, लेकिन एग्जैक्ट डेफिनेशन जो एटॉमिक नंबर की है वो है प्रोटॉन। और जो आपका एक होता है मास नंबर, मास नंबर होता है, मास नंबर क्या होता है? प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन, ये भी आपको ध्यान रखना है। फॉर एग्जाम्पल सी सिक्स ट्वेल्व, तो बारह जो होता है ये मास नंबर होता है ऊपर वाला, और नीचे वाला जो होता है एटॉमिक नंबर होता है। और इसमें न्यूट्रॉन कैसे निकालते हैं हम? Mass number minus atomic number. तो इसमें कितने बन जाएंगे? सिक्स न्यूट्रॉन बन जाएंगे। तो ये नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स निकालने के लिए फिनोमिना है, न्यूट्रॉन्स हो, ठीक है, ये ध्यान रखना है। Mass number minus atomic number, बारह माइनस छः is equal to six, answer is B option. Next question, who was the first Indian to be elected as a member of the British House of the Common? इनमें से पहला ऐसा कौन सा इंडियन है जो ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन को के अंदर जो है इलेक्ट हुआ था, ठीक है, तो वो कौन है? दादाभाई नौरोजी। दादाभाई नौरोजी जो इलेक्ट हुए थे अठारह सौ बानवे के अंदर, जब पहली बार इनडायरेक्ट इलेक्शंस की बात करी गई थी, और ये इलेक्ट हुए थे लिबरल पार्टी से, लिबरल पार्टी से और फिंसबरी से, फिंसबरी, ये ध्यान रखना है। पहले ब्रिटिश इंडियन एमपी बने थे ये। और जयप्रकाश नारायण जी की अगर मैं बात करूं तो 1934 के अंदर जो है इन्होंने कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी जो है बनवाई थी, क्लियर। और सरोजिनी नायडू जो है 1925 के अंदर कानपुर सेशन के अंदर जो है पहली इंडियन फीमेल जो चेयरपर्सन बनी थी, पहली इंडियन। अगर आपसे पहली मेल, पहली फीमेल पूछा तो 1917 के अंदर एनी बेसेंट थी वो जो बनी थी, और ये सरोजिनी नायडू 1925 कानपुर में बनी थी। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। Ganga is the result of the confluence of the river Bhagirathi and Alaknanda at which place? देखिए जब एक जगह से आती है अलकनंदा और सॉरी भागीरथी और एक जगह से आती है अलकनंदा, ये मिलते कहाँ पे हैं? ये मिलते हैं देवप्रयाग में। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? ए ऑप्शन बनेगा। देवप्रयाग में मिलते हैं और ये बनता है आपका कॉन्फ्लुएंस और गंगा रिवर स्टार्ट हो जाती है। और यहाँ पे लिखा हुआ है एक कर्णप्रयाग, कर्णप्रयाग भी जो है आपकी अलकनंदा आती है और पिंडर रिवर आती है, पिंडर और अलकनंदा, ठीक है, तो ये मिलते हैं तो कर्णप्रयाग बनता है, कर्णप्रयाग। गंगोत्री ग्लेशियर गंगा स्टार्ट होती है यहाँ से। रुद्रप्रयाग भी आप याद कर लो, रुद्रप्रयाग बनता है जब अलकनंदा और जो है प्लस मंदाकिनी मिलते हैं, मंदाकिनी रिवर मिलती है तो आपका रुद्रप्रयाग होता है। ये प्रयाग बहुत बार पूछे जाते हैं, लिख लेना सारे। आंसर इसमें क्या बनेगा? ए ऑप्शन बनेगा।
Next question, which one of the following papers were edited by Gandhi ji in South Africa? Gandhi ji ने साउथ अफ्रीका के अंदर कौन सा पेपर जो है एडिट किया था? तो उसका नाम है इंडियन ओपिनियन। आंसर इसमें क्या बनेगा? ए ऑप्शन बनेगा। हरिजन भी इनका है, यंग इंडिया भी इनका है और माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रुथ भी इनकी ऑटोबायोग्राफी है गांधी जी की, ये याद रखना। लेकिन इंडियन मिरर जो है वो किसका है? इंडियन मिरर जो है ये दो लोगों ने लिखा था, देवेंद्र नाथ टैगोर, देवेंद्र नाथ टैगोर और मनमोहन घोष। मनमोहन घोष। ये देवेंद्र नाथ टैगोर कौन है? जो, जो आपके जो पर्सन थे that is ब्रह्मो समाज के संस्थापक राजा राम मोहन राय, उनकी डेथ के बाद जो है ब्रह्मो समाज की कार्यभार इनके हाथ में आ गया था। आंसर इसमें क्या बनेगा? A option, Indian opinion Gandhi ji ने साउथ अफ्रीका से लिखा था। Next, sour taste of lemon, यानी कि खट्टा स्वाद आता है जी नींबू का, वो किसके प्रेजेंस के कारण आता है? क्योंकि नींबू के अंदर होता है citric acid. Answer is A option, clear. Acetic acid मैंने आपको बताया था विनेगर सिरका के अंदर इथेनोइक एसिड कहते हैं। ऑक्सैलिक एसिड होता है टोमेटो के अंदर, और ये जो है स्टेन्स के जो निशान होते हैं उसको भी मिटाने के लिए काम आता है, रस्ट स्पॉट को, रस्ट स्पॉट को। फॉर्मिक एसिड जिसे आप मिथेनोइक एसिड भी कह देते हैं, formic acid is methanoic acid. और ये जो होती है ना चींटियाँ, एंट्स, उन जब वो काटती हैं तो फॉर्मिक एसिड हमारी बॉडी में चला जाता है। Answer is A option. Next, under the provision of which articles of the Constitution of India can Bharat Ratna award not be used as a prefix और suffix of the recipient name? जाने कि किसी नाम के आगे और किसी नाम के पीछे जो है वो भारत रत्न नहीं लग सकता। ये किस आर्टिकल में लिखा गया है? ये लिखा गया है आर्टिकल 18 के, अबॉलिशन ऑफ टाइटल्स के अंदर लिखा गया है। और सिर्फ दो आप टाइटल लगा सकते हो, अगर एक आपका एकेडमिक टाइटल लेके आ सकते हो और एक जो मिलिट्री टाइटल्स होते हैं वो आप नाम के आगे पीछे लगा सकते हो, बाकी और कोई टाइटल आप लगा नहीं सकते। और आंसर इज सी ऑप्शन. और एक है जी आपका आर्टिकल 17, ये है अबॉलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी। अनटचेबिलिटी का मतलब क्या होता है? छुआछूत के विरुद्ध, ये ध्यान रखना, अनटचेबिलिटी। आर्टिकल 16 जो है, आर्टिकल 16 में आप जितने भी आपकी रेशियल डिस्क्रिमिनेशन जो होती है, ठीक है, discrimination, prohibition of discrimination between the citizen on the grounds of the religion, race, sex, caste, base, descent, place of birth, residence, इसके ऊपर। और आर्टिकल 19 की अगर मैं बात करता हूं तो आर्टिकल 19 जो है फ्रीडम ऑफ स्पीच और एक्सप्रेशन का आता है। आंसर इसमें क्या बनेगा? D option, article 18। Next question, which of the following schedules contain the special provision of the tribal areas in the four north eastern states of the Assam, Meghalaya, Tripura और मिजोरम? जाने के चार एरिया की एडमिनिस्ट्रेशन की बात कर रहा है और चारों के चारों जो है अनुसूचित क्षेत्र हैं। ये कौन से स्केड्यूल में बात करी गई है? ये सिक्स स्केड्यूल में बात करी गई है। Answer is D option. इनके अलावा भी जो स्केड्यूल्ड एरियाज हैं उसमें बात करी गई है फिफ्थ स्केड्यूल के अंदर, पांचवें स्केड्यूल के अंदर। थर्ड स्केड्यूल में बात करी गई है ओथ की, शपथ की बात करी गई है। सेकंड स्केड्यूल के अंदर सैलरी की बात करी गई है, ठीक है। और पहले स्केड्यूल में आप यूनियन और स्टेट्स की बात आप करते हो। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? D option, six schedule is the correct one.
Next, Sattriya is a classical dance form of, Sattriya जो है वो किस कौन सी स्टेट का क्लासिकल डांस फॉर्म है? वो है असम का। Answer is C option is the correct answer, C option. और एक बीहू डांस भी है जी असम में, बीहू। मणिपुर में मणिपुरी हो गया। और जो उत्तर प्रदेश में जो है क्लासिकल डांस अगर मैं बात करूं तो रसीला, रसीला, स्वैंग, फोक डांस वगैरह ये देखने को मिलते हैं। आंध्र प्रदेश में कुचिपुड़ी, कुचिपुड़ी। और नॉर्थ इंडिया के अंदर जो है आपका जैसे उत्तर प्रदेश वगैरह में कथक, नॉर्थ इंडिया में कथक, नॉर्थ वेस्ट, नॉर्थ वेस्ट और सेंट्रल इंडिया में भारतनाट्यम भी याद कर लो, भारतनाट्यम जो है तमिलनाडु में, ठीक है। मोहिनीअट्टम, मोहिनीअट्टम केरल के अंदर, केरल के अंदर एक और याद कर लो कथकली, कथकली केरल के अंदर, ठीक है। ये सारे डांस फॉर्म आपको याद होने चाहिए। Answer is C option, Assam. इनमें से कौन सा ऐसा आर्टिकल है जो कैग के बारे में हमें बताता है? कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल, यानी कि भारत के नियंत्रण एवं महालेखा परीक्षक के बारे में। ये क्या करता है? गवर्नमेंट के अकाउंट्स को ऑडिट करता है, सेंटर और स्टेट के अकाउंट को ऑडिट करता है, सेंटर और स्टेट के अकाउंट को। ये लिखा किसमें गया है? आर्टिकल 148 में लिखा गया है। Option A is the correct answer, option A. 343 में लैंग्वेजेस का कॉन्सेप्ट दिया गया है, भारत की लैंग्वेज का कॉन्सेप्ट, ऑफिशियल लैंग्वेज का कॉन्सेप्ट दिया है 343 के अंदर। आर्टिकल टेन वन वन आर्टिकल 110 की अगर मैं बात करता हूँ, 110 की, तो इसमें मनी बिल का कॉन्सेप्ट लिखा गया है, धन विधेयक बिल का। आर्टिकल 124 सुप्रीम कोर्ट के बारे में, इसका उल्टा कर लो 214, ये लिखा गया है हाई कोर्ट के बारे में। आंसर इसमें क्या बनेगा? ए ऑप्शन बनेगा, 142, 148 is the correct answer, answer is A option. Algal bloom results from, जैसे आप पानी में देखते हो ना वो हरा हरा सा जम जाता है, वो एक्चुअली पता क्या होता है, एक्चुअली उसके अंदर न्यूट्रिएंट्स बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। अगर न्यूट्रिएंट्स रिच हो जाए तो उसको आप कहते हो एल्गल ब्लूम, और ये किसके कारण होता है? यूट्रोफिकेशन के कारण, सुपोषण के कारण। Answer is C. अगर सेम केस में न्यूट्रिएंट्स बढ़ जाएं तो आपका यूट्रोफिकेशन आएगा। अगर सपोज करो कि भाई किसी चीज़ की जो है टॉक्सिसिटी बढ़ जाए, टॉक्सिसिटी अगर आपकी पानी में बढ़ जाए, अगर न्यूट्रिएंट्स बढ़ जाएं तो एल्गल ब्लूम यूट्रोफिकेशन, अगर टॉक्सिसिटी बढ़ जाए तो बायोमैग्निफिकेशन, ये आपको ध्यान रखना है। आंसर इसमें क्या बनेगा? सी ऑप्शन बनेगा, that is eutrophication. Next, the painting of Bharat Mata was originally done by, painting जो है वो किसने बनाई थी भारत माता की इनमें से, तो वो बनाई थी रविंद्रनाथ टैगोर। आंसर इसमें क्या बनेगा? डी ऑप्शन बनेगा, रविंद्रनाथ टैगोर जी ने। रविंद्रनाथ टैगोर जी ने जो है, रविंद्रनाथ टैगोर जी को आप गुरुदेव कहते हैं, और इन्होंने दो बुक्स लिखी हैं, याद रखना है आपको। गुरुदेव किसने बोला था? महात्मा गांधी ने बोला था, और इनको महात्मा का टाइटल गुरुदेव जी ने दिया था, रविंद्रनाथ टैगोर ने दिया था। और इन्होंने दो बुक्स लिखी हैं, that is Kabuliwala, और गीतांजलि, गीतांजलि, और इनको बार्ड ऑफ बंगाल भी कहते हैं, बार्ड ऑफ बंगाल, ये ध्यान रखना। थोड़ी सी हैंडराइटिंग इधर उधर है लेकिन बोलने में सही है। जामिनी रॉय पेंटर हैं, नंदालाल बोस पेंटर हैं। नंदालाल बोस जो हैं एक ओरिएंटल स्कूल ऑफ आर्ट चलाया गया था, oriental school of art Kolkata के अंदर, उसमें पहले स्कॉलर ले, स्कॉलरशिप लेने वाले पर्सन नंदालाल बोस थे। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा। Next, General Dyer who was responsible for Jallianwala Bagh massacre, यानी कि जलियांवाला बाग मैसेकर के लिए जनरल डायर ने गोलियां चलवाने का, गोलियां चलाई थी और इसको डेड, मतलब एक्चुअली देखिए दो पर्सन थे, एक था जनरल डायर था जिसने गोली का आदेश दिया था और एक था Michael O Dwyer, Michael O Dwyer, Michael O Dwyer जो, जो, जो चीफ था कहाँ का, लेफ्टिनेंट था कहाँ का, पंजाब का, और इसको मारा गया था। और इसको मारा किसने था, शहीद उधम सिंह जी ने। उधम सिंह जी ने इनको मारा था। उधम सिंह ने मारा था जो है दैट इज़ 1940 के अंदर, 1914 के अंदर मारा था, 1940 के अंदर। जतिन दास, जब भगत सिंह ने लाहौर के अंदर जो है भूख हड़ताल करी थी, सिक्सटी फोर्थ डे के ऊपर जिसकी जान गई थी वो जतिन दास थे। वीर सावरकर जो है आपकी बुक लिखी गई है जी, वीर सावरकर ने the first war of independence 1857 के लिए। हसरत मोहानी, हसरत मोहानी जो है बड़े कॉमन जो है कम्युनिस्ट लीडर हैं, कम्युनिस्ट पार्टी के फाउंडर लीडर में आते हैं और एक उर्दू लैंग्वेज के काफ़ी बड़े विख्यात कवि हैं। आंसर इज सी ऑप्शन. इनमें से कौन सा एक ऐसा आर्टिकल है जो यूनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में बताता है, जो यूनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में बताएगा, इनमें से कौन सा आर्टिकल है, वो है आर्टिकल 44। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा। और गोवा एक ऐसी स्टेट है जहाँ पे सिर्फ और सिर्फ यूनिफॉर्म सिविल कोड है। अब यूनिफॉर्म सिविल कोड क्या है कि आपने जो है आपके पर्सनल लॉ जो है ना उसको ख़त्म कर दो। पर्सनल लॉज का मतलब जैसे शरीयत लॉ होते हैं और जो हमारे धर्मों के अंदर हैं, हिंदू के, क्रिश्चियंस के, अपने अपने धर्म हैं। आप अगर उस धर्म को नहीं मानना चाहते और आप अपना जो है अलग से काम करना चाहते हैं तो आप कानूनी सहायता ले सकते हैं और कानून के दायरे में रह के काम कर सकते हैं, क्योंकि कानून का कोई भी धर्म नहीं है। The country has no religion. Country सब धर्मों की रिस्पेक्ट करती है लेकिन कंट्री धर्म के अकॉर्डिंग काम नहीं करती। तो ये आर्टिकल 44 में लिखा गया है और गोवा में लागू है। आर्टिकल 49 की अगर मैं बात करता हूं तो इसमें जितने भी नेशनल इंपॉर्टेंस के लिए आपके मोनूमेंट्स होते हैं उसको प्रोटेक्ट करना 49 में लिखा गया है। आर्टिकल 45 की अगर बात करी जाए तो आर्टिकल 45 के अंदर 0 टू 6 ईयर्स के बच्चों को पढ़ाना जो है स्टेट्स की ड्यूटी होती है। 46 की अगर मैं बात करूँ, स्केड्यूल्ड जो आपके स्केड्यूल्ड कास्ट हैं, स्केड्यूल्ड ट्राइब वाले लोग हैं, उनको प्रोटेक्ट करना, उनको जस्टिस प्रोवाइड करना, वो आर्टिकल 46 में लिखा गया है। आंसर इसमें 44 बनेगा, A option. Who founded the city of Agra? ये करी थी निज़ाम शाह ने। निज़ाम शाह, निज़ाम शाह वो हैं जिन्होंने जो है इनको कहते हैं हम सिकंदर लोदी। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा, सिकंदर लोदी। अच्छा, वन मोर क्वेश्चन इज जो है गजे सिकंदरी, गजे सिकंदरी, जो ज़मीन को मापने का जो तरीका दिया था वो इन्होंने दिया था। और सिकंदर लोधी, लोधी वंश से बिलोंग करते हैं, तो लोधी एक ऐसा वंश था जो पहली अफगान डायनेस्टी थी इंडिया के ऊपर जिन्होंने रूल किया था। अकबर, इन्होंने जो है गुजरात जीतने के बाद बुलंद दरवाज़ा बनाया था। फिरोज शाह तुगलक बारे में डिस्कस कर चुके हैं। शाहजहां, इनकी एज को हम बोलते हैं गोल्डन एज ऑफ आर्किटेक्चर, ये ध्यान रखना है क्योंकि इन्होंने बहुत सारी बिल्डिंगें बनवाई थी। आंसर इसमें क्या बनेगा? A option Sikandar Lodi. Which one of the following rulers did not contribute towards the expansion of Buddhism? Buddhism को मतलब फैलाने में इनमें से कौन सा पर्सन है जिन्होंने मतलब किन्होंने नहीं बढ़ावा दिया था? इन्होंने हर्षवर्धन ने दिया था, कनिष्क ने दिया था, अशोक ने दिया था, पुष्यमित्र शुंग ने नहीं दिया था। पुष्यमित्र शुंग ने नहीं दिया था। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा। शुंग डायनेस्टी के फाउंडर हैं बृहद्रथ, एक लास्ट मौर्य एम्परर था, उनके कमांडर इन चीफ थे कौन? पुष्यमित्र शुंग। और पुष्यमित्र शुंग ने बृहद्रथ को मारा था और अपना शुंग वंश स्टार्ट कर लिया था। कनिष्क जो है, कनिष्क जो है आपके जिन्होंने फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल करवाई थी कश्मीर के अंदर, और हीनयान और महायान यहाँ पे डिवाइड हो गए थे। कोरिया, चाइना, जापान, इन्होंने बुद्धिस्ट धर्म फैलाया। अशोक जो है जिन्होंने थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल करवाई थी पाटलिपुत्र के अंदर, और जो है अशोक ने अपने बेटे संग बेटी बेटे और बेटी महेंद्र, महेंद्र बेटा, संघमित्रा बेटी, इनको जो है सिलोन भेजा था धर्म का प्रचार करने के लिए, बुद्ध धर्म का प्रचार करने के लिए। हर्षवर्धन ने भी किया है। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा। Which one of the following rulers constructed a road from the East Bengal to Peshawar called Sadak Azam? इस रोड को जीटी रोड के नाम से भी आप जानते हैं, और ये कौन से? That is Sher Shah Suri. Answer is D option बनेगा। शेरशाह सूरी के बारे में हम डिस्कस कर चुके हैं बहुत सारी चीज़ें। जहांगीर के बारे में याद करिए, जहांगीर जो है पेंटर किंग है। जहांगीर के दरबार में आगरा के किले पे एक जंजीर लगी होती थी सोने की, उसको आप कहते थे चेन ऑफ जस्टिस, न्याय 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 जंजीर, चेन ऑफ जस्टिस लगी होती थी, ठीक है। अकबर के बारे में justice, answer is D option बनेगा। Which one of the following can be said to be essentially related to the polar front theory? Polar front theory जो है वो किसके साथ लिखती है? पोलर फ्रंट थियरी जो है आपके इस जो है टेम्परेट एरिया के अंदर बनती है, टेम्परेट साइक्लोन्स बनते हैं, ठीक है। और ये जोन जो होता है 35 से लेके 65 डिग्री तक बनता है, और जिसमें आपके जो हवा आ रही होती है, यानी कि एक आती है सब ट्रॉपिकल, सब ट्रॉपिकल जो हवा आती है वो सब ट्रॉपिकल से आती है और पोलर हाई से आती है। सब ट्रॉपिकल हाई बेल्ट से और पोलर हाई प्रेशर बेल्ट से आती है। जैसी हवा दोनों मिलती हैं तो यहाँ पे पोलर फ्रंट बन जाता है। फॉर एग्जांपल अगर मैं अर्थ को लूँ जीरो डिग्री, फिर उसके बाद थर्टी ले लो, उसके बाद जो है सिक्सटी फाइव के बीच में ले लो, ऊपर बन जाता है पोलर, यानी कि polar high, high temperature, high pressure sorry, और नीचे होता है जी आपका डेट इज सब ट्रॉपिकल, ठीक है। तो अब हवा ऊपर जाएगी, यहाँ से नीचे आएगी, तो इससे क्या होगा जी, जहाँ से बीच में मिल जाएंगे that is called polar front, उसको आप कहते हैं। और ये बनते कहाँ पे, टेम्परेट साइक्लोन वाला पार्ट कहते हैं। और टेम्परेट साइक्लोन को आप और क्या कहते हैं, extra tropical cyclone.
एक्स्ट्रा ट्रॉपिकल, ये भी आपको ध्यान रखना है। एंटी साइक्लोन जो होते हैं नदर्न हेमिस्फीयर के अंदर जो है क्लॉकवाइज होते हैं और जो है सदर्न हेमिस्फीयर में उल्टे हो जाएंगे, दैट इज एंटी क्लॉकवाइज। और एंटी साइक्लोन के अंदर सेंटर में हाई प्रेशर जोन होता है, बाहर लो प्रेशर। ट्रॉपिकल साइक्लोन की बात करें तो सेंटर में लो प्रेशर होता है और आउटसाइड हाई प्रेशर होता है। ट्रॉपिकल साइक्लोन जो है आपके नदर्न हेमिस्फीयर में, नदर्न हेमिस्फीयर में वो एंटी क्लॉकवाइज होते हैं, सदर्न हेमिस्फीयर में क्लॉकवाइज देखने को मिलते हैं। इंटरट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन जहां पे ट्रेड विंड्स जो हैं आपकी मर्ज होती हैं और इक्वेटोरियल ट्रफ बना देते हैं, लो प्रेशर जोन होता है ये वाला आईटीसीजेड वाला। आंसर इसमें क्या बनेगा? C option, temperate cyclone. इनमें से विनय पत्रिका के जो ऑथर हैं वो कौन है? विनय पत्रिका, विनय पत्रिका के ऑथर जो हैं वो कौन है इनमें से? That is Tulsidas ji. Tulsidas is the correct answer. और तुलसीदास जी ने एक बुक लिखी थी और रामचरितमानस, रामचरितमानस लिखी थी। कबीर जी की जो है बीजक स्टोरीज बड़ी फेमस हैं, दोहे बड़े फेमस हैं। और सूरदास ने जो दो बुक्स लिखी थी दैट इज सुर सरावली, सुर सरावली और सुरसागर, सुरसागर नाम की दो पुस्तकें लिखी थी। ठीक है, ये याद रखिए। आंसर इसमें क्या बनेगा? विनय पत्र का A option, Tulsidas is the correct one. The temperature of water for BOD maintained at, मतलब बीओडी को मेंटेन करने के लिए, मेजर करने के लिए जो है टेम्परेचर कितना रखा जाता है, वो 20 डिग्री सेंटीग्रेड रखा जाता है। अब बीओडी है क्या? Biochemical oxygen demand, biochemical oxygen demand है। अब ये क्या होता है कि जैसे पानी है, पॉन्ड है, इसके अंदर ऑब्वियसली बात है ऑक्सीजन घुली होगी, डिजॉल्व ऑक्सीजन होगी, तो डिजॉल्व ऑक्सीजन जितनी है दैट इज कॉल्ड बीओडी। अगर सपोज करो कि यहाँ पे फिश वगैरह रह रही हैं तो जिन जितनी उनकी नीड होगी दैट इज कॉल्ड बीओडी। और ऑप्टिमम हम मेजर करते हैं 20 डिग्री सेंटीग्रेड के ऊपर। अगर सपोज करो कि इसमें पोल्यूशन बढ़ जाए, पोल्यूशन अगर ज़्यादा हो गया तो ऑब्वियसली बात है जो फिश वगैरह होंगी, जानवर वगैरह होंगे नीचे, तो वो सांस नहीं ले पाएंगे, ऑक्सीजन कम हो जाएगी। तो इसका मतलब क्या है, उस टाइम पे बीओडी बढ़ जाएगी, ध्यान रखना डिमांड बढ़ जाएगी चीज़ की। तो आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा। Which Sultan demanded half the crop on the land after the measurement of measurement as revenue? Revenue measure करने के बाद जो है हाफ लैंड कौन लेता था? हाफ uh, जितने uh, जो सुल्तान demand half the crops on the land, मतलब लैंड के ऊपर जितनी क्रॉप होती थी वो हाफ लेता था। वो कौन थे? That is Alauddin Khilji. Answer इसमें क्या बनेगा? सी ऑप्शन बनेगा। और इन्होंने मार्केट रिफॉर्म भी बड़े अच्छे किए हैं, शान मंडी की पोस्ट तैयार करी थी, शान मंडी, ताकि प्रॉपर तरीके से ध्यान रखा रखा जाए। बलबन, बलबन जो है इन्होंने blood and iron policy follow करी है और इन्होंने अपने आप को जो है न्याबत खुदाई, न्याबत खुदाई बोलते थे और डिप्टी ऑफ गॉड बोलते थे। बलबन ने जो है सिस्टम स्टार्ट किया था सिजदा और पैबोस। सिजदा जो होता था वो सलाम करके आना और पैबोस आके पहले इसके पैरों को चूमना। इल्तुतमिश जो था, इल्तुतमिश जो है रियल फाउंडर हम कहते हैं ऑफ द दिल्ली सल्तनत। इल्तुतमिश को स्लेव ऑफ द स्लेव भी कहते हैं। और जो है इन्होंने कुतुब मीनार की कंस्ट्रक्शन को कंप्लीट करवाया था। और प्लस इसकी बेटी है रजिया सुल्तान जो मिडिवल इंडिया में पहली महिला शासक बनी थी दिल्ली के ऊपर। मोहम्मद बिन तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में डिस्कस कर लिया था, इनको हम वाइजेस्ट फूल कहते हैं।
Next question, article one of the constitution of India describe India as. India को हम कहते हैं यूनियन ऑफ स्टेट्स कहते हैं पहले नंबर आर्टिकल के अंदर, union of states. Union of states का मतलब क्या है, स्टेट्स हैं भाई और इसमें यूनियन टेरिटरीज वगैरह देखने को आपको मिलती हैं। और वन मोर थिंग इज, अगर आपसे पूछा जाए टेरिटरीज ऑफ इंडिया का मतलब क्या है, टेरिटरीज ऑफ इंडिया, तो टेरिटरीज ऑफ इंडिया का मतलब क्या है कि इसमें आपकी स्टेट्स आती हैं, यूनियन टेरिटरीज आती हैं और कोई भी टेरिटरी जो है हमने एक्वायर कर रखी है बाहर से वो आती है इसके अंदर। और यूनियन ऑफ स्टेट्स सिर्फ और सिर्फ स्टेट्स राज्यों के बारे में बात करता है। तो इसमें आपका आंसर क्या बनेगा जी, आपका option A is the correct answer, union of state हम कहते हैं। A seal found from the Mohenjo-daro has depicted a god with three heads and horns surrounded by animals. Who is the god? देखिए उसके ऐसे सींग है और गॉड है, मतलब इस तरीके से है, इस तरीके तो नहीं है जैसे हमारे जो भगवान शिव हैं वैसे दिखते हैं। और वो थे पशुपति, पशुपति महादेव जिसे आप आजकल शिव भगवान के नाम से जानते हैं। इनके सराउंडिंग में जो हैं, इनके सराउंडिंग में जो हैं आपके एनिमल्स देखने को मिलते हैं। और वो एनिमल्स कौन कौन से हैं, दैट इज़ बफेलो, बफेलो है, ठीक है, एलिफेंट है, बफेलो है, एलिफेंट है और टाइगर है, ठीक है, और राइनो है। ये देखने को आपको मिलते हैं। और पैरों में दो डियर देखने को मिलते हैं, डियर, ये चीज़ ध्यान रखिए। इंद्र को हम कहते हैं द गॉड ऑफ, इंद्र को पुरंदर भी कहते हैं और गॉड ऑफ गोल्ड नहीं, गॉड, गॉड ऑफ रेन ये भी हम कहते हैं, ठीक है। और जो गड़गड़ाहट होती है, थंडर स्टॉर्म होती है, वो इंद्र भगवान के कारण होती है, जो उस टाइम पे मानते थे। Answer is C option is the correct one. Next, when name the two research station maintain by India in Antarctic. Antarctic के अंदर जो है इनमें से कौन से ऐसे दो स्टेशन हैं जो मेंटेन किए गए हैं इंडिया द्वारा? मैं आ, तीन याद करो, दक्षिण गंगोत्री, दक्षिण गंगोत्री और उसमें दो हैं हमारे, ये गंगोत्री और सॉरी इसमें तो हाँ मैत्री और भारती, फोर्थ ऑप्शन दक्षिण गंगोत्री, मैत्री और भारती, फोर्थ ऑप्शन क्या बनेगा, राइट आंसर बनेगा। और अच्छा एक चीज़ और आपको मैं बताता हूँ, हिमाद्री नाम का स्टेशन भी है हमारा, हिमाद्री है आर्कटिक सर्कल में, हिमाद्री है आर्कटिक सर्कल में। और मैंने आपको बताया था कि पोलर रिसर्च सेंटर है हमारा, नेशनल इंस्टीट्यूट है हमारा पोलर रिसर्च के लिए, पोलर रिसर्च के लिए, और वो कहाँ पे है, गोवा के अंदर। ये चीज़ ध्यान रखनी है आपको। Answer is fourth option. Next, who invented vaccination? Vaccination टीकाकरण का आविष्कार किसने किया था? जिसने स्मॉल पॉक्स को खत्म किया था, चेचक की बीमारी को खत्म किया था, और वो कौन थे? एडवर्ड जीनर। आंसर इसमें क्या बनेगा? बी ऑप्शन बनेगा, Edward Jenner is the correct answer. और एडवर्ड जीनर ने स्मॉल पॉक्स को खत्म किया। और जेम्स सिम्पसन लिखा गया है, इन्होंने क्लोरोफॉर्म का कॉन्सेप्ट दिया था एज ए एनेस्थेटिक, जो हम डॉक्टर्स वगैरह यूज़ करते हैं, तो ये ध्यान रखना है। क्रिश्चियन बार्नार्ड की अगर हम बात करें तो इन्होंने हार्ट ट्रांसप्लांट किया था पहली बार, हार्ट ट्रांसप्लांट के बारे में बात करी थी। अलेक्जेंडर फ्लेमिंग की अगर हम बात करें तो इन्होंने पेनिसिलिन ढूंढी थी और ये एंटीबायोटिक है, पेनिसिलिनम नोटेटम से ये बनी थी। ये चीज़ ध्यान रखिए आप। आंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका? B option, Edward Jenner is the correct one. Who was the first musician to be felicitated with the Bharat Ratna? Highest highest official है, और सॉरी हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है, 1954 में बना था, बनाया गया था और एक साल में तीन लोगों को ही मिलता है। 1954 में तीन लोगों को ही मिला था, सी राजगोपालाचार्य और सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी और Sarvepalli Radhakrishnan ji and one more is one more is Rabin, I forgot the name, C Raj C Rajagopalachari, Sarvepalli Radhakrishnan ji and one more person is there, C Rajagopalachari, Sarvepalli Radhakrishnan ji. चलो मुझे थर्ड थर्ड आप मुझे नाम लिख के बताइए, मेरा नाम दिमाग से निकल गया कि कौन सा नाम था, थर्ड नाम बताइए मुझे। तो पहला म्यूजिशियन कौन थे ये पूछ रहे हैं, तो वो थे M S Subbulakshmi. M S Subbulakshmi is the correct answer. Answer इसमें क्या बनेगा? बी ऑप्शन बनेगा, B option. Name which of the following is the outer layer of the earth that is made of plates which fit together like a jig jigsaw puzzle. देखिए अर्थ है तो इस जो इसकी लेयर है, आउटर वाली लेयर है, वो इस तरीके से जिग जैग मोशन में देखने को आपको मिलती है, ठीक है। और ये क्या होती है? That is lithosphere. Answer इसमें क्या बनेगा? A option. Lithosphere is the outer layer जो जिग सॉ पैटर्न में देखने को मिलती है। बायोस्फीयर वो वाला पार्ट है जहाँ पे आपका लिविंग पार्ट देखने को मिलता है, जहाँ पे लोग रह सकते हैं। मीजोस्फीयर जो है वो अर्थ के अंदर एटमॉस्फेयर का पार्ट है जो आपकी कोल्डेस्ट लेयर है, कोल्डेस्ट लेयर है। एस्थीनोस्फीयर जो है आपका लिथोस्फीयर के नीचे है, लिथोस्फीयर के नीचे और मेंटल के ऊपर, लिथोस्फीयर के ऊपर नीचे और मेंटल के ऊपर देखने को मिलता है। आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? Lithosphere is the correct answer. How many bones are in the shark fish? Shark fish के जो है कोई भी दांत नहीं होते, ये बोनलेस होती है, कार्टिलेजेस की बनी होती है, ये कार्टिलेजेस की बनी होती है। तो आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। ये याद रखना है, एक्सेप्शन है कि shark fish zero bones. Which one of the following is true regarding the disinflation? यानी कि मुद्रा अपस्फीति जब होती है, विघटन होता है, तो उसमें कंडीशन क्या होती है? देखिए एक होता है इन्फ्लेशन। इन्फ्लेशन का मतलब क्या होता है भाई, रेट बढ़ रहे हैं, एक से तीन हो गया, तीन से पाँच हो गया, पाँच से सात हो गया, ये रेट बढ़ गए तो इन्फ्लेशन हो गया। इसका उल्टा ले लो, अगर हम इसको कम कर रहे हैं, सात पाँच तीन एक ऐसे चल रहा है, तो दैट इज कॉल्ड डिसइन्फ्लेशन. और डिसइन्फ्लेशन हमेशा एक चीज़ रखना, डिसइन्फ्लेशन का मतलब क्या होगा, ये पॉजिटिव सेंस में रहेगी, पॉजिटिव मतलब एक तीन पाँच इसमें रहेगी, यानी कि सात के बाद पाँच तीन एक ऐसे रहेगी। अगर हम बात करें डिफ्लेशन की, डिफ्लेशन जो होता है ना वो जीरो भी हो सकता है, नेगेटिव में भी चला जाता है, माइनस वन माइनस टू, यानी कि आपके ऊपर कर्जा चढ़ने लग गया, आपके ऊपर वो होने लग गया, मतलब आई मीन टू से ब्याज पड़ने लग गया। तो अगर माइनस में भी जा रहे हैं तो दैट इज कॉल्ड डिफ्लेशन. अगर आप पॉजिटिव में हैं तो डिसइन्फ्लेशन। तो डिसइन्फ्लेशन का मतलब क्या हो गया कि एक पॉजिटिव तरीके से आपने कम कमी करी है, चीज़ों के रेट की कमी की है, बट नुकसान नहीं हो रहा उससे। तो वो क्या होता है, a decrease in the rate of inflation in in the inflation in a specified period. तो आंसर इसमें क्या बनेगा? सी ऑप्शन बनेगा। एक विशिष्ट अवधि में अंदर मुद्रास्फीति की दर में कमी करना, दैट इज कॉल्ड आपका uh, जो है डिसइन्फ्लेशन कहलाता है। Answer is C option. Which one of the following industry is not included is not included in the eight core industries of India? इनमें से एट कोर इंडस्ट्रीज के अंदर कौन सा पार्ट नहीं आता? फर्टिलाइजर आता है जी, स्टील आता है, नेचुरल गैस आता है, कॉटन नहीं आता। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? सी, कपास इज द करेक्ट आंसर. इसके अलावा भी अगर हम बात करें तो कोल आएगा, चौथा कोल आ गया आपका, क्रूड ऑयल आएगा पांचवा, क्रूड ऑयल आएगा पांचवा हो गया, नेचुरल गैस लिखा हुआ है, रिफाइनरी, रिफाइनरी प्रोडक्ट छः हो गए, ठीक है, फर्टिलाइजर लिखा हुआ है, स्टील लिखा हुआ है, सीमेंट, सीमेंट के बाद इलेक्ट्रिसिटी। तो ये आपके आठ कोर सेक्टर्स हैं इंडिया के। तो आंसर आंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका? C option is the correct answer. ये एट कोर इंडस्ट्रीज के बीच में नहीं आती है। Next, a pillar containing inscription from the three different period that is Maurya, Gupta और Mughal period is is located at. ये कहाँ पे है? ये इलाहाबाद इंस्क्रिप्शन लिखी गई है। तो ये जो है यहाँ पे मुगल, गुप्ता और मौर्य का जो है जिक्र किया गया है और इसमें समुद्रगुप्त की बात करी गई है, नेपोलियन ऑफ इंडिया के बारे में बात करी गई है, मुगल एम्परर में जहांगीर की बात करी गई है, क्लियर, और मौर्य में अशोक की बात करी गई है। और ये प्रयाग प्रशस्ति इंस्क्रिप्शन है प्रयागराज के अंदर। बाकी जो है नंदनगढ़, तोपड़ा, रुमनदेई ये अशोक ने बनाई है। रुमनदेई आप याद कर लीजिए, और रुमनदेई जो है लुम्बिनी के अंदर है, रुमनदेई जो है लुम्बिनी के अंदर है और ये बर्थ प्लेस है किसका? गौतम बुद्ध जी का। गौतम बुद्ध जी का जो बर्थ प्लेस है यहाँ पे रुमनदेई पिलर इंस्क्रिप्शन है जो अशोक ने बनवाई थी। आंसर इसमें क्या बनेगा? सी ऑप्शन बनेगा। वह who is the author of Mrich Mrichchhakatika? Mrichchhakatika के जो पुस्तक के ऑथर हैं वो इनमें से कौन है? मृच्छकटिका के जो आंसर है वो है Shudraka. Shudraka is the correct answer, C option is the right answer. Varahmihira की अगर हम बात करते हैं तो इन्होंने पंच सिद्धांति का नाम की पुस्तक लिखी है। विशाख दत्त की अगर हम बात करें तो मुद्रा राक्षस और देवी चंद्रगुप्तम नाम की पुस्तक लिखी है। तो आंसर इसमें Shudraka is the correct answer, Mrichchhakatika. Which of the following is not a representative of Buddhist art? इनमें से कौन सा ऐसी चीज़ नहीं है जो बुद्ध कला का बौद्धिक कला का जो है बौद्ध कला का प्रदर्शन नहीं देती? तो वो है गोपुराम। गोपुराम जो है आपके साउथ इंडिया के अंदर जो मंदिर होते हैं ना, ऐसे गेट लगा होता है और ऊपर ऐसे मंदिर बना होता है प्रॉपर तरीके से, ये मंदिर बना हुआ है और नीचे गेट है। This is called gopuram. ये गेट जो होता है गोपुराम होता है। ये आनेगा बनेगा बी ऑप्शन। स्तूप जो है बुद्धिस्ट आर्ट में है। विहार जो होते हैं, विहार होते हैं जो है जहाँ पे आपका रेजिडेंस जैसे मॉन्क्स वगैरह रहते हैं। चैत्य होते हैं जहाँ पे आपकी रिलीजियस हॉल होते हैं और जहाँ पे लोग चिंतन वगैरह करते हैं और पूजा वगैरह करते हैं। आंसर इसमें क्या बनेगा? बी ऑप्शन बनेगा।
इनमें से किसे बिल धनी, धन विधेयक बिल जो है मुद्रा मनी बिल नहीं समझा जाएगा। आर्टिकल 110 में है, प्रेसिडेंट की परमिशन से लेके आना पड़ता है, लोकसभा में आता है पहली बार और स्पीकर इसके ऊपर साइन करते हैं तो मनी बिल कहलाता है। चौदह दिन के अंदर अंदर पास करना जरूरी होता है। तो जिसमें इसमें क्या कौन सी चीज़ें नहीं लिखी होती, मैंने पहले ऑलरेडी आपको समझा दिया था, बट यहाँ पे ऑप्शन आगे देखते हैं। The bill which imposes tax, ये तो आएगा जी, ये तो आपका क्या है, धन विधेयक बिल होता है। A bill related to the taking of money of the government of India, यानी कि मनी निका, निकाल रही है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, ये भी लिखा होगा। A bill that is not from the consolidated fund of India, ये नहीं होगा, ठीक है, ये नहीं होगा। और एप्रोप्रिएशन फंड्स बिल होता है, ये भी आपका मनी बिल के अंदर लिखा होता है। तो मतलब ऐसा बिल जो आपका भारत की संचित निधि से, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से ना हो, तो वो धन विधेयक बिल नहीं होता। आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा। The member of the constitution assembly which enacted the constitution of India were, यानी कि जब हमारे संवैधानिक असेंबली बैठी थी तो पहले तो 389 लोग थे, और इसमें लोग जो हैं वो इलेक्ट होके कहाँ से आए थे? एक्चुअली इनका इनडायरेक्ट इलेक्शन हुआ था, अप्रत्यक्ष तरीके से चुनाव हुआ था, और अप्रत्यक्ष चुनाव जो होते हैं इलेक्टेड लोग करते हैं, और इलेक्टेड लोग ऑब्वियसली बात है सभा के होंगे, तो वो कौन से थी? लेजिस्लेटिव असेंबली, जो आपके डिफरेंट प्रांत थे उनके लोगों ने इनको इलेक्ट किया था, लेकिन इनडायरेक्ट तरीके से। आंसर इसमें क्या बनेगा? C option is the correct answer. इनमें से कथन बताइए जी कौन सा सही है, ट्रू फॉर द साउंड, इनमें से कथन बताना है। Sound waves are transverse wave, ये गलत है जी, ये ट्रांसवर्स वेव ना होके कौन सी वेव्स होती हैं? लॉन्गिट्यूडनल, लंबी वेव्स होती है, लॉन्गिट्यूडनल होती हैं। Audible frequency have the frequency range of 20 kilo hertz and above, ये गलत है जी, 20 से 20,000 हर्ट्ज देखने को आपको मिलती है। दूसरा पॉइंट भी आपका गलत हो गया। Sound waves require medium for propagation, बिल्कुल एक मीडियम की जरूरत होती है, वैक्यूम में ट्रैवल नहीं कर सकती, इसीलिए इसको मैकेनिकल वेव्स कहते हैं, मैकेनिकल लॉन्गिट्यूडनल वेव्स। ये तो पॉइंट आपका बिल्कुल सही है। Non periodic waves are termed as noise, obviously बात है अगर आपकी साउंड जो है ऐसे ऐसे आ रही है तो ऑब्वियसली बात है वो क्या हो जाएगी, नॉइस होगी। तो थर्ड और फोर्थ स्टेटमेंट आपकी करेक्ट आंसर बनेगा, D option is the right answer. Which is not mentioned as a greenhouse gas in the Kyoto Protocol to the United Nation Framework Convention on the Climate Change. Kyoto Protocol जो है जापान में साइन हुआ था और प्लस इसमें सिक्स ग्रीन हाउस गैसेस को बताया गया था, carbon dioxide, methane, nitrous oxide, sulphur hexafluoride, hydrofluorocarbon, perfluorocarbon, ये दिए गए थे। इसमें देख लो जी कार्बन डाइऑक्साइड तो है, कार्बन मोनोऑक्साइड नहीं है, मीथेन है, नाइट्रस ऑक्साइड है, बिल्कुल है। तो आंसर इसमें नॉट पूछा गया था कि कौन सी नहीं है, हाँ नॉट पूछा गया था कौन सी नहीं है, तो आंसर इसमें क्या बनेगा, B option. Carbon monoxide is not a green house gas, clear. Answer इसमें बी ऑप्शन बनेगा, B option is the right answer. Who started the Tamil weekly magazine, it's called Kudi Arasu. Kudi Arasu जो है ये बुक किसके द्वारा लिखी गई है? ये वो हैं जो जिन्होंने द्रविडियन मूवमेंट को बड़ा जो योगदान दिया था और self respect movement, self respect movement Tamil Nadu में स्टार्ट करी थी, और ये है that is E V Ramaswamy ji. Answer इसमें क्या बनेगा, सी ऑप्शन बनेगा, E V Ramaswamy ji, C option is the correct one.
As per interpretation by the Supreme Court of India, tapping of phone, phone call infract the fundamental rights provided in the article dash of the Constitution. अगर आप किसी का फंडामेंटल राइट छीन रहे हो और टैप कर रहे हो फोन, तो उसका मतलब उसकी प्राइवेसी छीन रहे हो। तो प्राइवेसी छीनना किसमें है? आर्टिकल 21 में है, क्योंकि right to privacy is under article 21। तो ये आपका आंसर बन गया जी ए ऑप्शन, आर्टिकल 21 के अंदर लिखा गया है। 24 नंबर आर्टिकल है कि जिसमें आप 14 साल से कम बच्चे को आप लेबर नहीं करवा सकते। 25 में आप कोई भी धर्म को अपना सकते हो, प्रोपगेट कर सकते हो। 22 नंबर आर्टिकल में आप किसी भी बंदे को अगर पकड़ रहे हो तो उसको उसका कारण पता होना चाहिए, और ये अगर कोई बंदा अपना लॉयर लेके आना चाहता है तो वो लेके आ सकता है, 22 नंबर आर्टिकल में लिखा गया है। तो आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा, आर्टिकल 21 के अंदर लिखा गया है। Which of the following archaeological sites have evidence of pit dwelling? Pit dwelling मतलब कुआं, जो गड्ढा होता है, जो मतलब पंजाबी में बोलते हैं खूह, ठीक है, तो that is गड्ढे में बसने के प्रमाण हैं, तो वो कहाँ पे है? Burzahom. Burzahom is the right answer, B option is the right answer. Mehrgarh जो है, मेहरगढ़ एक ऐसा इलाका है जहाँ पे एग्रीकल्चर के साइन देखने को मिले हैं, खास करके राइस के, राइस के साइन और एग्रीकल्चर के साइन देखने को मिले हैं। इंडस वैली सिविलाइजेशन की ये साइट्स हैं, और इंडस वैली सिविलाइजेशन जो है साउथ ईस्ट, साउथ एशिया की सबसे पुरानी सिविलाइजेशन है। In the context of the state and administration of the Delhi Sultanate, the term Muqti means. Muqti word जो यूज़ किया गया था वो खिलजी डायनेस्टी के टाइम पे यूज़ किया गया था, और अदरवाइज दिल्ली सल्तनत में टाइम यूज, ना, नाम यूज़ हो गया था इक्तादार। इक्तादार वो होते थे जो इक्तास को संभालते थे। अब इक्ता क्या होता था कि जो प्रथा चलाई थी किसने, इल्तुतमिश ने चलाई थी कि भाई आपको सैलरी ना मिलके आपको ज़मीनें मिला करेंगी, इक्ता मिला करेगा, और जो संभालेगा उसको इक्तादार कहते कहेंगे। और इक्तादार का नाम चेंज हो गया था मुक्ति के अंदर, इक्तादार का नाम चेंज हो गया मुक्ति के अंदर। और ये कौन से टाइम की बात आ रही है, खिलजी और तुगलक के टाइम की बात आ रही है। तो इसका मतलब the holder of the land assignment called iqta is called muqti. Answer इसमें क्या बनेगा, B option is the correct answer. Who compose the Aihole inscription? Aihole inscription जो है इस किसकी रचना है? अहियोल इंस्क्रिप्शन है रवि कृति की इंस्क्रिप्शन है। Answer is A option. Ravikriti ने इसमें लिखा था कि जब हर्षवर्धन साउथ इंडिया आया था, चालुक्यन वंश के रूलर पुलाकेशिन द्वितीय ने किसको हरा दिया था? हर्षवर्धन को हरा दिया दिया हरा दिया था। इसका वर्णन रवि कृति ने अहियोल इंस्क्रिप्शन में किया है और एक कर्नाटक के अंदर देखने को आपको मिलती है। हरिसेन की इंस्क्रिप्शन है प्रयाग प्रशस्ति, जिसके बारे में अभी हमने बात करी थी, और आंसर इसमें क्या बनेगा, A option, Ravikriti is the correct answer. Compare to 50 years ago, the thinning ozone layer has produced dramatic increase in the case of. 50 साल पहले जो ओजोन लेयर डिप्लीट होनी स्टार्ट हो गई थी, इसमें क्या होगा? अब यूवी रेज आती हैं, यूवी रेज आएंगी तो ऑब्वियसली बात है हमारी आंखों के ऊपर पड़ेंगे, हमारी स्किन के ऊपर पड़ेंगे, स्किन के ऊपर पड़ेंगी तो स्किन कैंसर हो जाएगा, और आंखों के ऊपर पड़ेगी तो मोतियाबिंद हो जाएगा। तो सी और डी ऑप्शन क्या बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा। और यहाँ पे जो है कलर ब्लाइंडनेस तो नहीं होती, ये जेनेटिक रोग है, अस्थमा आपकी रेस्पिरेटरी डिजीज है, तो इसलिए आंसर क्या बनेगा आपका, बी ऑप्शन बनेगा। कैटरेक्ट आंखों के ऊपर असर पड़ेगा, स्किन कैंसर हो जाएगा। स्किन के अंदर एक जो है आपका पिगमेंट होता है जो आंखों कलर देता है स्किन को, that is called melanin, melanin pigment होता है। Answer is B option.
Providing urban amenities in rural areas by uh, for elevating poverty is in India is advocated by, इसको आप कहते हैं पूरा मॉडल। पूरा model providing urban amenities in rural area 2010 में कॉन्सेप्ट आया था, APJ Abdul Kalam missile man of India ने दिया था। क्या दिया था उन्होंने आइडिया कि जो अर्बन एरियाज में जो चीज़ें हैं वो रूरल एरियाज में पहुंचा दो, तो इससे क्या होगा कि जो रूरल एरिया वाला बंदा होगा ना वो शहर में आएगा ही नहीं, जिससे क्या होगा अर्बनाइजेशन की प्रॉब्लम कम हो जाएगी, क्राइम कम हो जाएगा, डेंसिटी कम हो जाएगी और लोग अपने घरों में बैठे रहेंगे रूरल एरियाज वाले, और अपने घर में बैठ के ही अपना काम कर पाएंगे और डेवलपमेंट हो जाएगी। तो इसका जो कॉन्सेप्ट दिया था वो एपीजे अब्दुल कलाम ने दिया था उनकी vision 2020 a vision of new millennium के अंदर। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा, लेकिन कॉन्सेप्ट जो है 2010 में आ गया था। Answer is D option. But is what is BOD? मैंने अभी आपको बताया था कि पानी के अंदर जो है बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड का मतलब पानी के अंदर ऑक्सीजन कितनी घुली हुई है और वो कितना यूटिलाइज कर रहे हैं और जो ऑर्गेनिज्म है वो आगे यूज़ करेंगे अपने ज़िंदा रहने के लिए, तो उसको आप क्या कहते हो, बीओडी कहते हो। तो बीओडी क्या होता है, the the amount of oxygen utilise by organism in water. Answer इसमें क्या बनेगा, ए ऑप्शन बनेगा। Option is A is the right answer. Kishangarh school is famous for, Kishangarh school जो है ये पेंटिंग के साथ संबंधित है और ये एक राजस्थानी स्टाइल ऑफ पेंटिंग है। राजस्थानी स्टाइल ऑफ पेंटिंग, इसमें क्या होता है कि जैसे ये रिलीजियस रिलीजियस सेंटिमेंट्स देता है और इनके जो खासकर फीचर्स होते हैं, जो चिन्ह होते हैं ना, चिन्ह ठोडी जिसे आप कहते हैं, वो बड़ी तीखी होती है, नाक बड़ा तीखा होता है, नाक नोज और चिन्ह बड़े मतलब शार्प होते हैं फीचर्स, क्लियर। आंखें जो होती हैं वो डीप ग्रूव्स होते हैं उनके। तो ये painting Rajasthani style of painting है, चित्रकला का स्कूल है Kishangarh school. Answer is B option is the right answer. Which dam is not for irrigation? इनमें से सिंचाई के लिए कौन सा डैम नहीं है? तो पहले तो नाम से ही पता लग रहा होगा आपको, कौन, शिवा समुद्रम। शिवा समुद्रम फॉल है कर्नाटक में और ये जो है ये हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है, ये ध्यान रखना। और भाखड़ा नंगल डैम है, ये कंक्रीट डैम है, ग्रेविटी डैम है और ये रिवर सतलज के ऊपर है। गोविंद सागर नाम की झील भी बनाई हुई है। कृष्ण सागर जो है आपका, कृष्ण सागर भी बिल्कुल जो है आपका that is on the Kaveri river, ठीक है। कावेरी रिवर जो है आपकी पेरिनियल रिवर है, पेरिनियल जो सारा साल बहती है, ठीक है। और भवा इट्स भवानी सागर और जो आपका तमिलनाडु के अंदर देखने को आपको मिलता है। और ये जो है साउथ एशिया का लार्जेस्ट अर्थन डैम है, अर्थन मतलब मिट्टी के चीज़ों से बनाया गया है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका, Shiva Samudram, B option is the correct answer. The following programme were launched by the nationalist against the partition of Bengal. जब बंगाल का पार्टीशन हुआ था, यानी कि बंगाल विभाजन हुआ था, तो इनमें से कौन से प्रोग्राम लॉन्च किए गए थे नेशनलिस्ट अगेंस्ट नेशनलिस्ट के द्वारा जो है लॉन्च किए गए थे। तो जब पार्टीशन ऑफ बंगाल हुआ था 16 अक्टूबर 1905 में, तब उन्होंने बात क्या करी थी, तो बाइकआउट किया था अंग्रेजों का, स्वदेशी की बात करी थी, नेशनल एजुकेशन की, तभी तो आपके जितने भी स्कूल्स हैं वो खुले थे, जो है जैसे जो आपके that means जो हमारे रिलीजन के ऊपर मुस्लिम यूनिवर्सिटीज़ वगैरह सब सब कुछ वही तभी चला था, जामिया मिलिया इस्लामिया, ठीक है, सब जब तभी खुला था। तो ये बाइकॉट स्वदेशी और नेशनल एजुकेशन की बात करी गई थी, शिक्षा अपने लैंग्वेज में दो, ठीक है, हमारे नॉन कॉपरेशन नहीं किया गया था, नॉन कॉपरेशन हुआ था 1920 में, ये ध्यान रखना। तो ये आपका थर्ड नहीं बनेगा, वन टू फोर बनेगा, तो इसलिए आंसर क्या बनेगा, D option, one two four is the correct answer, one two four is the right answer. According to the Arthashastra of Kautilya, जो अर्थशास्त्र लिखी थी कौटिल्य ने अर्थशास्त्र लिखी थी मौर्य एज के अंदर, तो उसमें जुडिशियल सिस्टम के बारे में बात किया गया था। तो इसमें जुडिशियल सिस्टम जो है वो किस में दिखने को मिला था, तो मौर्य के अंदर जो है जुडिशियल सिस्टम था जी, न्याय वगैरह अच्छे से मिलता था, तो वो देखने को मिलता था धर्मस्थाई के अंदर और कंथक शोधना के अंदर। जो धर्मस्थाई था, जो धर्मस्थाई था वो था आपका सिविल कोर्ट, सिविल लॉ के लिए था, और जो कंथक शोधना था वो क्रिमिनल लॉ था, क्रिमिनल चीज़ों के लिए। तो आंसर इसमें क्या बनेगा, डी ऑप्शन बनेगा। राजुकास जो होते थे ये जो आपके अकाउंटेंट्स वगैरह चेक करते थे, अकाउंट्स वगैरह, और क्लर्क की तरह काम करते थे। धर्मा महामात्रा, ये जो धमा यानी कि जो जो आपके बौद्ध धर्म का प्रचार कर रहे थे उसको हम बात करते हैं। तो जुडिशियल सिस्टम में सिर्फ दो और चार ही इन्वॉल्व थे। आंसर इसमें क्या बनेगा, D option is the correct one. Part four of the Indian constitution does not explicitly expect the state to secure, मतलब पूरी तरह से जो है राज्य ने नहीं बता रखा, पूरी खुल के नहीं बता रखा, तो इसमें वो कौन सी चीज़ नहीं बता रखी। तो पहला देखिए, no concentration of the wealth and the means of production, जाने के जो आपका धन और उत्पादन के साधनों की कोई सांद्रता नहीं है, कंसंट्रेशन नहीं करी गई, ये बिल्कुल बात कर रखी है जी। आप जो है कंसंट्रेशन ऑफ वेल्थ को प्रिवेंट करेंगे, ये अंडर आर्टिकल 39 सी के अंदर लिखा गया है, 39 सी के अंदर ये आपका पार्ट जो है एक्सप्लिसिट होता है, इसने नॉट पूछा है। पहली बात तो पार्ट फोर जो है directive principle of state policy के अंदर है, वेलफेयर स्टेट का करने का उद्देश्य, जिसमें आप बार जो है छत्तीस लेके इक्यावन नंबर तक आर्टिकल आते हैं, तो थर्टी नाइन सी जो है पहले का आएगा। एडिक्वेट मीन ऑफ लाइवलीहुड ये आपका आता है थर्टी नाइन ए के अंदर। Equal pay for equal work की अगर हम बात करते हैं for man and the women thirty nine D के अंदर आता है। Maternity leave for employed women ये नहीं आता, ये पूरी तरीके से नहीं हमने बता रखा, हमने इसमें बता रखा है कि उसको जस्ट कंडीशंस प्रोवाइड करेंगे अंडर आर्टिकल 42, जैसे उसको वो काम कर सकती होगी उसको हम कंडीशन प्रोवाइड कर देंगे और जो है उसके अकॉर्डिंग मेटर्निटी रिलीफ भी मिल जाएगा, बट ऐसा नहीं कि उसको लीव दे दिया हमने। आंसर इसमें क्या बनेगा, डी ऑप्शन बनेगा। ये एक्सप्लिसिटली जो है पूरी तरह से जो है आ, मतलब दर्शाया नहीं गया उसके अंदर। D option is the right answer. Next question, which of the following statement is not correct about the Constitution Amendment 86 Amendment Act 2002? और देखिए 2002 के अकॉर्डिंग आर्टिकल 21 ए ऐड किया गया था, जिसमें 6 से 14 साल के पढ़ना उसकी फंडामेंटल राइट है।
आर्टिकल 45 ऐड किया गया था जिसमें जीरो टू सिक्स ईयर्स के बच्चों को पढ़ाना पेरेंट्स स्टेट्स की ड्यूटी है। इलेवंथ फंडामेंटल ड्यूटी ऐड करी गई थी जिसमें आपके सिक्स टू फोर्टीन ईयर के बच्चों को पढ़ाना पेरेंट्स की ड्यूटी है। ये आपके तीन चीज़ें करी गई थी एटी सिक्स अमेंडमेंट के द्वारा। It made the provision for early childhood care and education below the age of six year under article 45, ये लिखा गया है जी। Providing opportunities for education in the six to fourteen year age for a pay from a parent as a fundamental duty under article 51 A, ये भी लिखा गया है। It made it binding for the government of India to set up a nodal industry to ensure effective implementation of provision under forty seventy five, ये कुछ भी नहीं है, ये ऐसा कुछ भी नहीं है। Free and compulsory education six to years twenty one A, ये बिल्कुल लिखा गया है। तो कौन सी चीज़ नहीं लिखी गई, नहीं पूछा था, तो आंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका सी ऑप्शन बनेगा। सी ऑप्शन जो है वो नहीं लिखा गया, तीनों एजुकेशन का कॉन्सेप्ट लिखा गया है, ये याद आपको याद रखना है। पुरुष सुक्ता मंडल जो है ये कौन से वर्ण से लिया गया है? पुरुष सुक्ता मंडल जो है जिसमें आप कास्ट सिस्टम की बात करते हैं, और पुरुष सुक्ता मंडल जो है आपका टेंथ मंडल के अंदर लिखा गया है, टेंथ मंडल, टेंथ मंडल, क्लियर। और ये कहाँ पे है? ऋग्वेद के अंदर, ऋग्वेद के अंदर, क्लियर। आंसर इसमें क्या बनेगा? सी। और ऋग्वेद को पढ़ने वाले पंडित का जो नाम है वो है होत्री, ये आपको ध्यान रखना है। और अथर्ववेद जो है जिसमें ब्लैक मैजिक की बात करी गई है, सामवेद वो है जी जिसमें म्यूजिक के बारे में बात करी गई है, मनुस्मृति जो है पहली स्मृति जो रिटर्न में है, आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा। और ओल्डेस्ट रिलीजियस टेक्स्ट बुक जो है हमारी ऋग्वेद ही है, आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा। Tolkappiyar is a famous ancient grammarian of the dash language. Tolkappiyar जो है वो तमिल भाषा के ग्रामेरियन है और इन्होंने बुक लिखी थी, तमिल लिटरेचर लिखा था। पहली तमिल लिटरेचर के अंदर जो बुक लिखी थी that is Tolkappiyar. Tolkappiyar पुस्तक लिखी गई थी। और जो ये संबंधित है ना वो संबंधित है संगम एज के साथ। संगम एज क्या है? जो पोइट्स, कवियों की जो संगम होता था, पोइट्स का मिलन वो होता था आ, संगम। और एंशिएंट इंडिया में तीन संगम हुए हुए हैं। पहला संगम हुआ था मदुरई के अंदर जिसमें सारे गॉड्स, भगवानों ने हिस्सा लिया था। सेकंड संगम में कपाटपुरम, जो आपका तोलका पीएम जो चेयरपर्सन थे जिन जिन्होंने तोलका पीआर लिखी थी। और थर्ड संगम हुआ था मदुरई के अंदर, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा जी आपका, आ, जो इसमें आंसर क्या बनेगा जी आपका, Tamil is the correct one. Supreme Court of Kolkata, Supreme Court of the Kolkata started in India in which act introduced in India. देखिए कोलकाता जो सुप्रीम कोर्ट बनाई गई थी वो रेगुलेटिंग एक्ट 1773 में बनाई गई थी और इस्टेब्लिश करी गई थी 1774 में। एक्ट था रेगुलेटिंग एक्ट के अकॉर्डिंग। तो इसमें आंसर क्या बनेगा जी आपका, none of these, none of these is the right answer. लेकिन हम याद करेंगे कि सुप्रीम कोर्ट जो है अभी न्यू दिल्ली के अंदर है और न्यू दिल्ली की जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के अकॉर्डिंग बनी हुई है और इस्टेब्लिश कब करी गई थी, 28 जनवरी 1950 को इस्टेब्लिश करी गई थी। और प्लस यहाँ पे एक्ट है जैसे पिट्स इंडिया एक्ट है, ये 7084 का एक्ट है जिसमें बोर्ड ऑफ डायरेक्टर और बोर्ड ऑफ गवर्नर को अलग अलग जो है रोल दे दिए गए थे। 1909 का एक्ट जो था वो सेपरेट जो है सेपरेट इलेक्टोरेट के लिए था।
मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म था। 1858 के एक्ट को सुशासन का नियम, गुड गवर्नेंस एक्ट भी आप कहते हैं। 1919 का जो एक्ट था जिसमें आप प्रोविंशियल डायआर्की की बात करते हैं, प्रोविंशियल डायआर्की द्वैत शासन की बात करते हैं प्रांतों में, ये ध्यान रखना। मॉन्टेस्क्यू चैम्सफोर्ड रिफॉर्म भी इसको कहते हैं। आंसर इसमें क्या बनेगा? नन ऑफ दीज, इनमें से कोई भी इसमें नहीं आता।
सो गाइज अभी आपने पढ़ा था, जितने भी हमने क्वेश्चन डिस्कस किए, आई थिंक आपको मज़ा आया होगा। और जितनी भी जानकारी होती है सारे लेक्चर्स की, पीडीएफ की, सब कुछ वो मैं अपने टेलीग्राम चैनल के ऊपर यहाँ पे शेयर करता हूँ dr vipan goyal के नाम से। और मेरे साथ यहाँ पे वन लाख थर्टी थाउजेंड प्लस बच्चे जुड़े हुए हैं, तो आप भी आके जुड़ सकते हैं। बाकी आप मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक के ऊपर भी फॉलो कर सकते हैं। मेरे दो पेड कोर्सेज आते हैं, the one is a ten thousand M C Q course. जैसे आज हमने लेक्चर पढ़ा तो उसमें कुछ क्वेश्चंस मैंने अपने टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स से लिए हुए थे, तो वो भी आपको थोड़ा सा स्टाइल पता लग गया होगा और किस तरीके से हम एमसीक्यू डिस्कस करते हैं वो भी आपको पता लग गया होगा। और इस कोर्स के अंदर जो है ये डिस्काउंट है और इसमें विपन टेन कूपन कोड आप यूज़ करेंगे। आठ तारीख यानी कि आठ जून को आज यानी कि कल लास्ट डेट है इस कोर्स को परचेज करने का। जीएस कोर्स जो है फुल्ली थियरी कोर्स है हमारा, टॉपिक वाइज स्टडी इसमें करी हुई है और ये आप कोर्स परचेज कर सकते हैं हमारा। अब आप इन कोर्सेज को परचेज कहाँ से कर सकते हैं? दो जगह से, एक तो Study IQ ऐप के ऊपर, चाहे आप जो एंड्रॉयड ऐप है जो हमारी डाउनलोड कीजिए, या वेबसाइट के ऊपर study I Q dot com. जैसे ही आप इसको ओपन करते हैं आपको स्क्रीन के ऊपर नजर आएगा यहाँ पे होम पेज, यहाँ पे दिखेगा best selling courses, view all का बटन। इस व्यू ऑल के बटन को दबाना, टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स दिखेगा तीसरे नंबर के ऊपर और जीएस कोर्स आपको नजर आएगा चौथे नंबर के ऊपर। देखिए अगर आपको थोड़ा बहुत भी जीएस का ज्ञान है, थोड़ा बहुत भी आपने पढ़ा हुआ है, तो मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगा टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स। और अगर अगेन आप बीपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन की तैयारी कर रहे हैं, और ऑब्वियसली बात है आपको थोड़ा बहुत तो आता ही होगा, तो मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगा कि टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स से जितने एमसीक्यूज हैं जल्दी से जल्दी उसको पढ़ें, उनको रिवाइज करें। क्लियर? सो गाइज ये थे आज के लेक्चर के अंदर कोई क्वेश्चन, जो भी आपको कोई डाउट होता है आप मुझे इंस्टाग्राम के ऊपर मैसेज कर सकते हैं। Thank you so much guys, all the very best. कल सुबह फिर हम मैराथन क्लासेस में लूँगा और दो तीन क्लासेस आएंगी तो उसमें देखेंगे। So thank you so much and good luck, take care, bye bye.